तो दोस्तों स्वागत है आपका हमारे नए podcast में और इस podcast में हमारे साथ है हमारे खास shivam malik भाई। स्वागत है भाई आपका अगेन वंस अगेन भाई बहुत बढ़िया।
कैसे हो मेरे भाई लोगों?
और आज जो बातें होने वाली है ना, वो भाई ने जितना भी ट्रैवल करा है, काफ़ी कंट्रीज भाई ने कवर करी हुई है, तो इनसे हम डिटेल में पूछेंगे कि भाई क्या क्या होता है कंट्रीज में। तो भाई थाईलैंड गए हुए हैं भाई, तो थाईलैंड से स्टार्ट करते हैं।
भाई मैं जनता को थोड़ा बता दूं, क्योंकि अभी हमने पीछे कुछ ट्रैवल podcast करे, आपका रिस्पांस बहुत ज़्यादा अच्छा था और हमें लगा कि क्योंकि शिवम भाई का काम है इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करना, वो बहुत अच्छी इंफॉर्मेटिव वीडियोस बनाते हैं, आप सबने इंस्टाग्राम यूट्यूब पे देखा ही है, और ये ट्रैवल भी बहुत ज़्यादा करते हैं। अब ये सोलो ट्रैवल करके आए हैं टर्की, तो फिर हमें लगा कि भाई जितनी कंट्रीज़ ये घूमे हैं तो हमारे podcast के थ्रू भी लोगों को कुछ नया जानने को मिले, क्योंकि जब हम इनसे कुछ भी किसी भी जगह की बात करते हैं ना तो ये हमेशा हमें ऐसी जगह बताते हैं कि भाई थाईलैंड है जैसे, तो थाईलैंड में भाई फुकेट पता है और ये सब पता है, पटाया ये सब पता है, लेकिन भाई कुछ अनोखे ही नाम लेते हैं।
फीफी आइलैंड पता है।
जैसे वियतनाम की बात हो तो ये कुछ अलग ही नाम लेते हैं। हम तो ये बताते हैं कि भाई मैं जहाँ सब जाते हैं वहाँ नहीं जाता, मैं जाता हूँ कुछ अलग जगह। तो हमने कहा भाई ये मुद्दा तो फिर podcast पे आना चाहिए।
सबसे पहले तो भाई ये बताओ कि सोलो ट्रैवलिंग करते हो आप तो मजा आता है, कैसा लगता है? मतलब क्योंकि लोग बोलते हैं कि भाई जानते हो अपने आप को, तो आपको ऐसा लगता है कि ऐसा, या फिर आपको दोस्तों के साथ भी गए हो तो उसमें ज्यादा मजा आता है?
सबसे पहले तो मैं कहना चाहूँगा यार, ट्रैवलिंग वगैरह की बातें तो जो हैं बहुत खुशी मिल रही है यहाँ दोबारा आने के बाद, इस हॉट सीट पे बैठने के बाद।
अरे अरे भाई यार भाई
ये सौभाग्य है बहुत कम लोगों को मिलता।
ओला तेले
पर ये बात है पहले podcast के बाद और इस podcast में बहुत ज़्यादा फर्क भी है, हमारी दोस्ती में भी और गहरी हो गई और अब और खुल के बातें होंगी यहाँ पे, वो भी बहुत बढ़िया बात है।
बिल्कुल भाई बिल्कुल,
पक्के हो गए, पक्के।
हाँ
और यार ये podcast हम सही कर रहे हैं क्योंकि जनता को पता होना चाहिए कि कहीं घूमने जा रहे हो तो पैसे कहाँ कितने लगाए जाएं, या कौन सी जगह ज़्यादा सेफ है, या किसी को ट्रैवलिंग का ज़्यादा शौक है तो कहाँ ना जाएं, कहाँ ज़्यादा अच्छा एक्सप्लोर होगा। तो इन्फॉर्मेशन तो आप भी देते हो अपने podcast में और मैं भी वीडियोज़ में, तो मिलके बढ़िया कोलेबोरेशन और बातचीत हो गई, हम जनता तक पहुंचा सकते हैं। तो भाई 2014 की बात है, सबसे पहले मैं थाईलैंड गया था।
डन
और देखो थाईलैंड का भी जब भी जिक्र करो ना, यहाँ जितने भी आदमी बैठे ना एक मुस्कान सी आ जाती है सबके चेहरे पे।
ऑडियंस के पे भी आ रही होगी।
<laughs> हाँ तो भाई देखो थाईलैंड जाने का ना बहुत सारे रीजंस हो सकते हैं, सबका अलग अलग है। और कुछ भी चीज़ ढूंढने जाओ वो इंडिया में भी ढूंढ सकते हो आप और बाहर भी ढूंढ सकते हो विदेश में। तो वो आप जो चीज़ ढूंढने जा रहे हो मेन बात उसी पे ही है। तो घूमने जा रहे हो तो घूमोगे, उल्टे सीधे काम करने जा रहे हो उल्टे सीधे करोगे।
तो आपने ऐसा क्यों सोचा कि सोलो ट्रैवल करता हूँ यार?
थाईलैंड वो भी। <laughs>
सबसे पहले मैं थाईलैंड जाना नहीं चाह रहा था यार, मेरा रशिया का होने वाला था। 2014 की बात है कि कॉलेज वाले ले गए थे घुमाने में।
कॉलेज वाले ले गए थे हमें पढ़वाने दूसरे कॉलेज में, दूसरी यूनिवर्सिटीज़ में, विदेश में। तो उसमें ऐसा था कि जिसके 80 परसेंट से ऊपर मार्क्स होंगे वो जाएगा रशिया बच्चा, और जिसके होंगे उससे कम वो जाएगा थाईलैंड।
थाईलैंड।
मतलब
<laughs> यार ये कॉलेज बढ़िया है यार।
तो मेरे यार साठ पैंसठ के अराउंड ही घूमते रहे हमेशा, दसवीं बारहवीं में, B B M B A जो भी मैंने करा।
भाई तुम लगते पहचानने वाले हो वैसे।
हाँ।
हाँ भाई जी, तो मतलब देख लो मार्क्स मैटर नहीं करते तो अपना टैलेंट एक्सपीरियंस हो तो सब चीज़ अच्छी हो जाती है।
सही बात है हाँ।
फेलियर भी वो बहुत ऊपर पहुंच जाता है, फिर दुनिया कहती है कि देखो इनसे कुछ सीखो।
बिल्कुल।
तो भाई मेरा हुआ उधर थाईलैंड का सीन, क्योंकि रशिया वाले मार्क्स नहीं थे। अब हमारे दो तीन दोस्त थे, उनका रशिया का हो गया था, तो उन्होंने हमारी वजह से थाईलैंड की, ये भाई लोग यहाँ जा रहे हैं तो हम भी थाईलैंड ही जाएंगे।
भाई आपकी वजह से नहीं करी उन्होंने, यकीन मानो। मैं जो कह रहा हूँ
वजह कोई दूसरी है।
सही बात है ना, क्योंकि जनता भाई यहाँ आजकल रशिया वाले लोग ढूंढ रही है, तो मेन बात रशिया में चले जाओ तो वहाँ भी वो चीज़ें हो सकती है अगर कोई ढूंढे तो।
हाँ।
तो मेरा तो ऐसे था कि भाई मैं पढ़ने के लिए गया था, 2014 की बात है, तो एक महीना हम वहाँ पे रहे थे पूरा।
कौन सी सिटी में?
हम रहे थे चेंगमई में। ज़्यादातर लोगों को पता होता है पटाया के बारे में, इंडियंस मोस्टली वहीं पे जाता है पटाया में। तो जब आप पटाया में भी जाओगे ना तो पटिया बोलता है कोई, पटाया कोई पटिया बोलता है, कुछ भी बोल दो, तो ज़्यादातर इंडियंस ही दिखाई देंगे आपको वहाँ पे, और दिखाई नहीं देगा, ऐसे लगेगा इंडिया में पहुँच गए हो। तो पर मैं गया चेंगमई में, वहाँ पे पहाड़ वगैरह है, मौसम बहुत सही है, ठंड है, तो उधर भी मस्त है ज़िंदगी। तो हम एक महीना वहाँ पे रुके थे, हम थे साठ बच्चे पूरे। तो भाई वहाँ सुबह छः बजे उठना, क्लासेस करना, और फिर उसके बाद रात को क्लबिंग वगैरह जाना, बीच में अपनी पढ़ाई शढ़ाई ये वो। पर मज़ा था यार उधर, ठीक था एक्सपीरियंस। लगा नहीं था कि मुझे इतना ज़्यादा मज़ा आएगा, पर वहाँ पे जाके अलग अलग एक्सपीरियंस हुआ। पहली बार विदेश गया था तो पैसों का भी नहीं पता था कि कितना खर्चा होने वाला है, कितना नहीं होने वाला। ऐसा था कि हमारे तीन रुपये वहाँ जाके, मतलब अभी के टाइम हमारे तीन रुपये वहाँ पे एक रुपया बन जाता है। उस टाइम डेढ़ के अराउंड चल रहा था कि हमारे डेढ़ रुपये वहाँ पे एक रुपया बनेगा। तो अब महंगा हो चुका है। तो वहाँ पे पहाड़ वाली चीज़ थी, ठंड थी, बढ़िया थी, और वो उल्टी सीधी आवारागर्दी वाली चीज़ें कम है चेंगमई में। फैमिली के हिसाब से घूमना चाहते हो थाईलैंड तो चेंगमई अच्छा ऑप्शन है और फुकेट अच्छा ऑप्शन है। तो बस भाई वहाँ बढ़िया घूमते फिरते थे, क्लबिंग वगैरह करते थे। खाने पीने में थोड़ी दिक्कत होती थी क्योंकि वेजिटेरियन हूँ मैं, तो थोड़ा मुश्किल होता था। इंडियन रेस्टोरेंट बड़ा महंगा होता था, तो अपना गुजारा कर लेते थे जैसे भी करके, पर मज़ा आता था।
भाई जो तुमने बताया कि जो यूनिवर्सिटी जो ये जो होते हैं स्टडी अब्रॉड प्रोग्राम तुमको ले गई, तो इसमें तो पढ़ाई ऐसा कुछ खास होती नहीं है।
हाँ।
तुम कह रहे हो कि छः छः बजे उठ रहे हैं पढ़ाई करने के लिए, क्लासेस लग रही हैं, तो इस लेवल की पढ़ाई होती थी क्या?
नहीं मतलब वहाँ पे छः बजे का है कॉन्सेप्ट कि छः बजे ही स्कूल शुरू होता है, कॉलेज शुरू होता है, जल्दी होता है। हमारे तो नौ दस बजे के अराउंड होता है शुरू, नौ बजे हो जाता है। तो वहाँ पे ऐसे ही था <clears throat> कि पहले छः बजे शुरू हो जाती थी चीज़ें, ठीक है उसी के हिसाब से चलते थे, जल्दी उठते थे, फिर अपना काम होता था।
ठीक है, इस सिटी की क्लबिंग की बात करते हैं आपने दो।
और नब्बे हज़ार रुपये लिए थे मुझसे कॉलेज वालों ने उस टाइम पे वहाँ पे ले जाने के लिए, क्योंकि वो फ्री में नहीं ले जा रहे थे कि जिस बच्चे पे पैसे होंगे वही रशिया वो थाईलैंड जाएगा, <laughs> मार्क्स वाले ठीक है।
अच्छा,
और और रहना वगैरह वो सब स्पॉन्सर्ड था।
हाँ एक महीने का रहना उनका और खाना पीना फ्लाइट व्लाइट सब उसे नब्बे हज़ार रुपये में थे, तो सस्ता था जब बहुत ज़्यादा।
सही है।
शहर की क्लबिंग की बात करते हैं, आपने दो बार जिक्र कर दिया, मैं जानना चाहता हूँ कि कैसे घुसते हैं
भाई देखो मुझे बड़ा मज़ा आता है क्लबिंग में डांस वांस करने में। और भाई पहले शादी ब्याह में डांस करते थे, अब जब विदेश गए देखा कि भाई ऐसे क्लब्स में भी डांस वांस होता है तो ठीक है, जब एक बारी जब चीज़ देखी नहीं तो मज़ा आने लगा।
वहाँ के क्लब्स कैसे,
वहाँ के क्लब्स बड़े डिफरेंट है यार इंडिया के कंपेयर में। इंडिया के कंपेयर में डिफरेंट ऐसे बता सकते हो तुम कि एक तो वहाँ पे एंट्री चार्जेस नहीं लगते, यहाँ पे आप स्टैक्स जाओगे कि पाँच हज़ार दो, दो हज़ार दो, एक हज़ार दो, तो इतने पैसे लगेंगे एंट्री करने के लिए। पर वहाँ पे तो खुला था, जिसको आना है आओ, जिसको लड़के है लड़की है, स्टैग एंट्री, ऐसा कोई सीन नहीं है। तो बढ़िया थी वहाँ पे।
और म्यूजिक कैसा था वहाँ क्लब्स में? म्यूजिक
म्यूजिक यार पूरे दिन में ना मतलब इंग्लिश गाने ही बजते थे, वो समझ तो आते नहीं थे इंग्लिश इंग्लिश गाने, बस एक दो शब्द समझ आ गया, I don't care I love it, उसके बाद जो हुआ <laughs> उसके बाद जो हुआ उसमें बस ऐसे ऐसे होठ हिलाते रहे। बट उसमें एक पंजाबी गाना बजता था, मुंडिया तो बच के रहे, तो वो भाई पूरे
हाँ वो हर जगह।
ये भाई हर जगह, लंदन, यूरोप, हर जगह यही बजता है।
पूरे वर्ल्ड फेमस है वो गाना, कहीं भी मुंडिया तो बच के रहे जरूर पता। और हम पूरे दिन एनर्जी अपनी बचा के रखते थे, साठ के साठ लड़के, कि जब वो गाना बजेगा ना तो सबको पता लगना चाहिए कोई भारत से शेर आए, और पूरा भाई वाइब्रेशन हो जाती थी वहां पे पागलों की तरह। किसी को कुछ स्टेप्स नहीं आते, वही शादी ब्याह वाले नागिन डांस से लेके जितने सारे चल रहे डाउन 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 करके।
वैसे ही है अब्रॉड में अगर ऐसा डांस करते हो, नागिन डांस या शादी वाला टाइप, तो अट्रैक्ट लोग आपको देखते हैं ज्यादा कि भाई ये तो बहुत तगड़ा नाच रहा है, कुछ अलग नाच रहा है ये।
इंडियंस के स्टेप्स है ना, उन्हें सब कॉपी करते हैं विदेश में, चीज देखी है मैंने। और भाई अट्रैक्ट बड़ी होती है जनता, वरना वो तो बस ऐसे ऐसे कर दिया थोड़ा सा, ये ये वो थोड़ा बहुत कर दिया। हम पे साले पता नहीं कितने हजारों करोड़ों स्टेप्स आते हैं अलग अलग करने।
हाँ।
एक बारी तो ऐसा हुआ, एक क्लब में नाच रहे, मुंडिया तो बच के गाना बजा, तो भाई इतना जोश चढ़ गया लड़कों में, इतना जोश। अब मेरे आधे से ज्यादा दोस्त थे वो तो बढ़िया पैग शैग मारते, वोडका वोडका जितने भी नशे हो रखे उन्हें बढ़िया, और हमें भी डांस करते हुए पूरा जोश चढ़ रहा, उन्होंने देख के वो जोश चढ़े। भाई उन्होंने सबने टी शर्टें उतार दी, और जिम विम का बड़ा क्रेज था, मैंने भी उतार दी, वहीं चल रहे पुशअप्स वहीं पे
डर रहे हैं, जिम कर रहे हैं।
डरे जिम करे वाला सीन हो गया वहीं, वहां पुशअप लग रहे दबा के, वहीं क्लब व्लब के मैनेजर वैनेजर, वो व्हाट्स हैपनिंग here, what the ये वो, मैं कहा चल अपना काम कर, मौज लेने दे। <laughs> भाई बढ़िया मजा आया, तो यादें हैं उधर की बहुत बढ़िया।
तो कुछ वैसे क्लबों में आपको कुछ लगा कि अच्छा ठीक है इंडिया में क्लबों में जैसे ये नहीं होता, लेकिन वहाँ पे कुछ ऐसा अलग वियर्ड या स्ट्रेंज हो कि जैसे हम थाईलैंड गए थे तो वहाँ पे लड़कियों का ग्रुप होता था, तो वो देखती थी कि टेबल पे हुक्का है या क्या क्या चीजें आई हैं, तो वो अपने आप चल के आ जाती थी
अच्छा
वो पेड होती है ना तो
उधर।
ये चीज होता है,
वो
तो ये था वहाँ पे।
पेड भी मतलब लड़कियां वैसे भी होती हैं वो तो सारी जगह, वहां पे कुछ ज्यादा है, पर ऐसा होता था बीच बीच में आके मुझसे पूछ रही कि ड्रिंक्स व्रिंक्स, मैं कहा क्यों भाई अपने पैसों की खरीद हम क्यों पिलाते थे ड्रिंक <laughs> हमें क्या भाई। तो ऐसे ये चीज़ें बहुत ज़्यादा होती थी वहाँ पे। ठीक है,
तुझे हम ड्रिंक देंगे तो हमें क्या देगी भैया? भाई हमें चाहिए ना ना हमें चाहिए।
पता नहीं यार, जब तो मैं सत्रह अट्ठारह साल का था जब तो कुछ पता नहीं थी मुझे ये बात।
अच्छा। <laughs>
<laughs>
फिर मतलब भाई जैसे साठ लड़के गए तो कोई तो होगा जो खुराफाती जो लड़की लेके गया होगा, कुछ तो किस्सा हुआ होगा।
हैं कुछ थे मेरे दोस्त ऐसे, दोस्त क्या बस ऐसे जब एक क्लास में रहता है तो दोस्त बोल दिया, गहरे दोस्त तो अलग चीज़ होती है। तो क्लब में भी थे वो, लड़कियों के साथ भी रहते थे। और वो यार एक ने मुझे बड़ी बड़ी खतरनाक बात बताई थी।
तो भाई बात बताओ जब
हाँ वो बताओ।
एक हमारे क्लास का लड़का था, वो बड़ा मतलब वो नहीं कहते एक क्लास में एक बैक बेंचर होता है, बड़ा हरामी होता है। उसकी गर्लफ्रेंड ऑलरेडी इंडिया में भी तीन चार लड़कियां उसकी गर्लफ्रेंड थी, गर्लफ्रेंड के साथ साथ और बंदियों से बात करता था, ऊट पटांग हरकतें करता था। वहाँ थाईलैंड में भी जाके उसने वही जो चीज़ वो ढूंढने गया वो चीज़ वो ढूंढ रहा था। तो उस <laughs> तो उसने बताया मुझे, वहाँ मुझे क्या सबको बता रहा था कि रात में ना वो निकल गया बीच में से नाचते नाचते क्लब में से। हम लगा भाई कहाँ गया कहाँ गया। अगले दिन सुबह पूछा तो भाई उसकी चप्पल वप्पल गायब, उसकी टी शर्ट वी शर्ट फटी पुरानी सी ऐसी हो गई, मतलब बुरा हाल हो गया उसका। वो भाई क्या हो गया, क्या सीन हुआ तेरे साथ, हमें टेंशन भाई एक लड़का हमारा गायब है पूरी रात से। कह रहा भाई कल तो ऐसा सीन हुआ, वो किसी एक लड़की के साथ गया, वही पैसे वैसे दे के उसके रूम वूम पे, वो कह रहा कि वो कोई शंघाई यूनिवर्सिटी है वहाँ पे, उसमें पढ़ती थी। और कुछ कुछ ऐसा होता है, इंडिया में भी होता है, आपको पता होगा कि जब हद से ज़्यादा खर्चे बढ़ जाते हैं किसी लड़की के या कुछ कोई बेकार लड़की है तो वो बाहर से खर्चा निकालने के लिए पैसे लेके वो वाले काम करती है। तो वहाँ पे वो लड़की उसे ऐसी ही मिली, वो क्लब में टकराए, फिर वो उसके रूम में गया। रूम में जाने के बाद तो प्रक्रिया शुरू होने वाली थी, जैसे भी उसने बताया वो सारी बातें तो कैमरे पे क्या ही बताएं, पर यार ये नॉर्मली सब चीज़ होती है। तो भाई थाईलैंड जा रहे हो तो सोच समझ के जाना, इतना भी खुल के मत करना चीज़ है कि कहीं गोली लगवाया हो। गोली वाली बात पता है क्यों बोली मैंने, अब वो रूम के अंदर बंदा, तो उसने बताया कि लड़की ने बोला कि ठीक है अब आ गए हो आप, में से पसीने वगैरह आ रहे हैं, स्मेल सी आ रही है, थोड़ा बात बात ले लो। तो बेचारा नहाने धोने गया अंदर अपना, तो नहाने गया था, वो रूम था। <laughs> मैं बताते हुए भी शर्म आ रही है, पर बता देता है यार, सबको पता होना चाहिए, फंस गया कोई कब बेचारा कोई इंसान।
सही बात है भाई।
भाई सीखता भी तो सीखेगी जनता कि क्या करना है क्या नहीं करना।
ये मुझे आज तक नॉर्मल वीडियोस में देखता है, पर यार पता तो सबको ही होती है चीज़ है, ऐसे थोड़े बड़े हो गए हम सत्ताईस अट्ठाईस के। तो भाई रूम है, रूम के अंदर लड़की है और सामने बाथरूम है, बाथरूम का गेट खुला हुआ है, वो लड़का नहा रहा है, पानी उस पर गिर रहा है शावर पे। तो लड़की ने ड्रॉर में से ऐसे खोली ड्रॉर और निकाल ली, हाँ बंदूक निकाल ली और उस पे ऐसे नहाते नहाते ऐसे लगा दी।
गन।
और तेरी।
हाँ। वो उसका उसका साथ में दोस्त भी था, वो बाहर वेट कर रहा। वो कह रही बंदी की ऐसे लगा दी। वो कह रहा भाई नहाते नहाते ना मतलब मुझे पसीने आ गए, नहाते नहाते पसीना आ सकता है किसी को, ऊपर से पानी गिर रहा उसकी बॉडी
भाई कोई नहाते हुए पिस्टल रखेगा तो तो आ ही जाएंगे साले।
भाई हाँ वो
पसीना नहीं मूत निकल जाए अगले आदमी का भाई।
आगे पीछे सब हो जाता ढीला मैटर उसका भाई, वो बुरा हाल हो गया उसका, वो भाई हाथ पैर जोड़ने लगा, भाई क्या हो गया क्या हो गया, माफ कर दो माफ कर दो। उस लड़की को इंग्लिश ना आया, उसके तीन चार शब्द उसे समझ आए, तो वो कहना ये चाह रही थी कि मैं तुझे गोली मार दूंगी अगर तूने मुझे मेरे पैसे नहीं दिए तो, मतलब काम हो जाने के बाद। तो लड़का बोलता कि मैं पक्का दूंगा पक्का दूंगा पैसे, पहले जेब में से निकाल के दिखा। तो बेचारे ने नहाते वहाते जैसे ही वहीं से निकाल के दिखाए। वो बोल रहा बाहर मेरे एक, एक और दोस्त है वो बहुत ज्यादा अमीर है, मुझे मत मारो, उसे मार लेना, उससे पैसे ले लेना। <laughs> तो देख लो दोस्त भी ऐसे फंसा देते हैं अपनी जान बचाने में भाई, सब कोई कुछ भी कर सकता है। तो वहां से उसकी बेचारे की जान वान बची। उसके बाद वो दूसरी लड़कियां वो देखने लगा, वहां पे उसे वो लेडी बॉय वाला सीन होता है वहां पे कि लड़के लड़कियां मिक्स, मतलब जैसे हमारे यहाँ पे भी होते हैं तो वहाँ पे भी लेडी बॉय बोलते हैं। वहाँ पे उसके पैसे वैसे छीन लिए, उसमें बजा वजा दिया, उसलिए उसकी चप्पल टी शर्ट वी शर्ट सारा बुरा हाल होके आया। तो भाई वो उसके लिए एक्सपीरियंस ऐसा था, और ये उसे दूसरे तीसरे दिन ही हो गया था।
ये बंदा तो लुटा पेटा घूम रहा है थाईलैंड में।
और भाई एक महीने के लिए गए थे हम, तो एक महीने में वो स्टार्टिंग में हो गया, बाद में ऐसी भीगी बिल्ली बन के रहा था ना वो, भाई डर तो बैठ ही जाएगा शरीर में बंदे के कि क्या हो गया ये ऐसा। उसके बाद वो सबको कहानियां बताया, सबकी और फट गई उसके बाद।
भाई ऐसा किस्सा मैंने भी सुना है किसी फ्रेंड ऑफ फ्रेंड के थ्रू कि कोई गया तो भाई वो लेकर आया हुकर्स, तो भाई यही पैसे लेके काम सर्विस देने वाले, सर्विस प्रोवाइडर, तो भाई अपने ही रूम पे लेकर आया, होटल रूम पे, और भाई उसकी जो मार लगाई है।
हुकर्स क्या हो? अच्छा थाईलैंड में ही?
हाँ थाईलैंड में ही हुकर्स ने मार लगाई उसको भाई, मुंह मुंह काला कर दिया, मुक्के वुक्के, बोतल वोतल फोड़ दी उस पे, और और उल्टा फंसा दिया।
पूरा तेरी
और जब होटल स्टाफ वगैरह लोग इकट्ठे हुए तो उल्टा फंसा दिया कि ये हमें फिजिकली मोलेस्ट करने की कोशिश कर रहा था इसलिए हमने इसे मारा।
ओ भाई
और वो शौकिया आदमी दो लेकर आया, वो दो उस पे हावी हो गई और भाई पैसे वैसे भी लूट लिए।
अरे तेरी।
और थाईलैंड में ये भी है, मतलब जैसे मैं और पीयूष भी गए हैं भाई, लोकल्स आपको बिल्कुल रिस्पेक्ट नहीं करते, लोकल्स वो टू द पॉइंट बात करते हैं, जैसे होटल का रिसेप्शनिस्ट है।
भाई मुझे लग रहा है ये ना इमेज बनी हुई है इंडिया की कि भाई ये लोग यहाँ पे यही काम करने आए हुए हैं।
भाई अगर अंग्रेज हो ना तो वो ना करें, इंडियंस आते तो वो ज्यादा करते हैं
हाँ
पता नहीं इंडियंस की क्यों मतलब ऐसा था। अब वैसे चीजें चेंज हो चुकी हैं जब से इंडिया की ग्रोथ और इकोनॉमी ऊपर गई है, मैंने देखा बहुत बदलाव आया। पर ये 2014-15 में ना बड़ी मतलब ऐसा समझते
भाई हमारे साथ तो अभी हो गया
भाई वैसे तो कुछ कुछ नहीं बदला, अभी हम अभी तो गए हैं
भाई, हमारे साथ छोटा सा किस्सा ये हुआ, हमने किसी एक पर्टिकुलर ऐप से होटल बुक करा था, रिसेप्शन वालों के पास उसकी बुकिंग नहीं पहुंची, क्योंकि जो हम जिस ऐप से हमने करा था उसने भी आगे किसी ऐप से बुक करा हुआ था।
अच्छा।
तो भाई दो मिनट की बात होती है, आपके यहाँ कोई गेस्ट आया है ट्रैवल करके, वो इंटरनेशनली, आपके पास बुकिंग नहीं है, तो आप थोड़ा तो उसे ग्रीट करोगे कि कोई बात नहीं सर आप यहाँ बैठ जाओ, जैसे हमारे इंडिया में करते हैं, कोई बात नहीं सर हो गया होगा आप बैठो वेट, कुछ नहीं, to the point, I don't have this booking, go.
सही बात,
और हमारे सामने से एक बंदे का सेम सीन हुआ, उसको अंदर भेज दिया रूम में।
वो वाइट था,
गलत बात है यार।
हाँ वो वाइट था।
मतलब गोरे काले पे भी ये बाहर डिस्क्रिमिनेशन हो रही है यार।
भाई ये
भाई ये तो गलत चीज है इनकी, तो देख दाख के जाना चाहिए बेसिकली।
हाँ फिर और क्या, कमिंग बैक टू शिवम भाई।
ऐसे ही और बंदूक वाली बात से याद हुआ है, ये चीज मेरे साथ भी हुई। मैं बीच रोड पे चल रहा है ऐसे, मैंने गोल्ड की चेन डाल रखी थी, एक वो लेडी बॉय आया ऐसे ही, पता नहीं उसे उल्ट पटांग उल्टी सीधी बातें करने लगा। ऐसे ही हम नॉर्मली हम मार्केट में शॉपिंग के लिए कर रहे थे, दोस्त यार घूम रहे थे, वो आया, उनने पता नहीं ऐसे ऐसे झपट्टा मार के मेरी ये चेन छीन ली।
अरे तेरी
मैंने कहा ओए क्या ये क्या वो, वो भाई भागने लगा, मैं चिल्ला दिया चोर चोर, मुँह से हिंदी में
हिंदी निकलेगी
हिंदी में नहीं, मैं चोर चोर पकड़ो पकड़ो पकड़ो। और भाई मेरे साथ के लड़कों ने पकड़ा, वो चैन तो वापस मिल गई। फिर उसने बंदूक ऐसे करके ऐसे करके दिखाई, नो यहाँ बंदूक लग रही है साले, ज्यादा बोला ना अभी कर दूंगी सेट तुझे, कर दूंगा कर दूंगी जो <laughs> भाई निकल दिया।
भाई। ये मुझे लग रहा है ये इनकी नई टैक्टिक्स है डराने की साले। हर बंदे पिस्टल कैसे हो सकती है यार, ये क्या मतलब है
हाँ
अरे भाई मैंने तो ये भी किस्सा सुना है कि जो टैक्सी वाले होते हैं वो भी ये कर देते हैं कि टैक्सी एयरपोर्ट से उठाया तुम्हें और लेके जा रहे हैं, किसी सुनसान सड़क पे पहुंचाया, वो गन दिखाई, पैसा लूटा, बैग लूटा और वहीं छोड़ के भाग गए।
हाँ, और बैग वैग लेके भाग जाते हैं। वैसे थाईलैंड में ये चीज़ें हैं, इंडिया में भी कहीं कहीं ये चीज़ें हैं, सब देशों में चीज़ें हैं। अब ये नहीं कह सकते पूरा थाईलैंड बेकार है। थाईलैंड बहुत खूबसूरत देश है, बहुत अच्छे अच्छे लोग भी हैं, बहुत प्यारे लोग हैं। प्रोस्टिट्यूशन है वहाँ पे माना, इंडिया में भी है बहुत जगह, सारे देशों में है, पर लोग भी बड़े डिसेंट है, बहुत प्यारे हैं, घूमने की अच्छी जगह है। वही कहना हूँ, जो चीज़ ढूंढने जाओगे ऐसी चीज़ें ढूंढोगे तो उटपटांग हरकतें भी होंगी।
तो भाई, लेकिन मेरे को ऐसा लग रहा है कि अगर आप ग्रुप में हो अपने दोस्तों के साथ वो ज़्यादा सही है रैदर कि अकेले ट्रैवल करना है, क्योंकि आप आपके साथ ऐसी चीज़ें हो सकती।
भाई ग्रुप में हो तो अकेले तो कमरे में जाओगे ना तुम बंदी के साथ, तो फिर वहाँ पे वो चीज़ें हो गई तो
स्टिल सेफ है अकेले, क्योंकि अकेले आपको क्या करना है क्या नहीं करना वो तो समझ ही।
अकेले में हाँ मतलब सोलो मैंने ट्रैवल करा है दो तीन कंट्रीज में, कभी कभी फील होता है ऐसा कि यार अकेले क्यों घूम रहा हूँ, या कुछ सेफ्टी की बात आ जाती है, नौ दस बजे के बाद बाहर घूमूं ना घूमूं।
भाई। चलो वो वाला पार्ट बताओ मुझे थाईलैंड का, क्योंकि मैं गया नहीं हूँ।
थाईलैंड में खर्चा तो बता दो जनता को, खर्चा कितना होता है, क्योंकि भाई अगर कोई घूमने का प्लान कर रहा है कितने वो जोड़े, कितना खर्चा आ जाएगा।
हाँ खर्चा बताओ।
भाई देखो फ्लाइट की टिकट ना बीस से पच्चीस हज़ार की आती है बैंकॉक की, पर बैंकॉक पटाया में अगर विदेशी देखना है, विदेश में जाना है तो यहाँ मत जाओ, क्योंकि वहाँ ज़्यादातर सारे आपको ये भारतीय दिख जाएंगे। तो ये तो आप यहीं पे देख लो। घूमने की जगह अगर आपको है और विदेशी भी देखने हैं लोग तो फुकेट जाओ, अच्छी जगह है, वहाँ पे क्राबी बीच है, वहाँ पे जाओ। बीस पच्चीस हज़ार की अप डाउन की टिकट हो जाती है। वहाँ पे आपका वीज़ा मिलता है दो हज़ार भात के अराउंड, तो अभी तीन गुना तो मतलब छः हज़ार रुपये हो गए अपने इंडियन मनी हो गए
वो तो ऑन अराइवल जब आप उनके एयरपोर्ट पे पहुंचते हो तभी हो जाता है।
ऑन अराइवल। हाँ जी,
और मैं ये भी बता दूं, जब आप ऑन अराइवल जाते हो तो वो सिर्फ और सिर्फ कैश एक्सेप्ट करते हैं वहाँ पर।
कैश एक्सेप्ट करते हैं। और वहाँ भी स्कैम होता है, वहाँ पे दो लाइन होती है कि एक लाइन में आपका फास्ट करा देंगे, एक लाइन में धीरे कराएंगे।
हाँ।
फास्ट वाले में ज़्यादा पैसे है, वो आपको कहेंगे यार टाइम लगेगा टाइम लगेगा, फास्ट वाले में जाओ, क्योंकि उधर भी करप्शन बहुत ज़्यादा चलता है।
हाँ
वही कह रहा हूँ, जो चीज़ें यहाँ फेस करते हैं वो सारे देशों में होती हैं, कहीं ज़्यादा लेवल की कहीं कम लेवल की।
भाई वहाँ के लोग वैसे ज़्यादा चोर हैं, क्योंकि भाई आ, हमें ना किसी ने सजेस्ट कर दिया था कि वीज़ा ऑन अराइवल के लिए यहाँ से फ़ोटो खिंचवा के जाओ पासपोर्ट साइज, क्योंकि वहाँ उसके वहाँ पे काउंटर बना हुआ है और वहाँ भाई जो यहाँ फ़ोटो कितनी छः सात फ़ोटो अगर खिंचवाओ तो सौ डेढ़ सौ दो सौ मैक्सिमम, वहाँ पे उतने ही आप तीन गुना दे रहे हो और वो भी हज़ारों में, तो तीन हज़ार की छः फ़ोटो मिल रही हैं आपको।
हाँ। <laughs> हाँ हाँ, वहाँ बहुत पैसे लेते हैं,
मतलब साला छल कपट तो एयरपोर्ट से शुरू हुआ, कंट्री तो अलग।
हो जाती है, तो सोच समझ के रहना है भाई।
हाँ हाँ।
और होटल हो गए अपने पाँच सौ रुपए के बेड, वो सिंगल वाले आते हैं डोमिटरी, लड़के लड़के एक साथ ही रहते हैं, छह बेड्स होते हैं आपस में, या लड़कों वाला भी ले सकते हो, फीमेल्स वाला भी अलग ले सकते हो, वरना हज़ार रुपए से पर्सनल रूम शुरू हो जाते हैं वहाँ पे।
डोमेट्री।
हॉस्टल्स का अलग है, वैसा अलग है। खाना पीना इंडियन रेस्टोरेंट में बहुत ज़्यादा महंगा मिलेगा, चिकन वगैरह खाते हो तो थोड़ा सा सस्ते में हो जाएगा। शराब वराब के शौकीन हो तो आपका वही इंडिया वाले रेट है आसपास ही, तो ज़्यादातर सेम ही रेट है।
शराब का तो ये भी सीन है ना भाई, मिनी बार्स बने हुए हैं हर जगह थोड़ी थोड़ी दूरी पर, तो ऐसा नहीं आपको किसी क्लब में घुसना है, लोगों ने ठेले लगा रखे हैं शराब के, तो जो पीनी हो पी लो, पर वो मिक्सिंग बहुत
हम्म, ठेका नहीं होता वहाँ पे, वहाँ किसी भी ऐसी दुकान से जाके ले।
मिनी बार पे, पर वो मिक्सिंग बहुत करते हैं, ऐसा लगता है कि नकली बहुत है। तो भाई अब आते हैं वियतनाम पे।
चलो भाई ये तो हुई थाईलैंड की बात।
वियतनाम का बताओ भाई, हमें हमने तो सुना है हो चिन मिन सिटी सुना है, जो फ्लाइट देखते हुए मेन सिटीज आती है, तो आपने क्या एक्सप्लोर करा?
अभी मैं वियतनाम दस दिन बाद जा भी रहा हूँ और दूसरी बारी मैं वियतनाम जा रहा हूँ, और उसका मेन रीज़न जाने का है आ, कि वहाँ पे एक तो लोग बहुत ही ज़्यादा अच्छे हैं। मेरे ख्याल से जितनी मैं कंट्रीज घूमा हूँ सबसे ज़्यादा प्यारे लोग मुझे वियतनाम के लगे, बहुत ही सीधे बहुत ही अच्छे लोग यार। मन करेगा यार भाई इसे चीर के यहाँ दिल निकाल के ना दे दो यार।
सीधे कैसे भाई, सीधे कैसे हो?
<laughs> यार आप कुछ बात करोगे हंसते रहेंगे, प्यार से जवाब देंगे, बदतमीजी नहीं करेंगे, उल्टा सीधा नहीं है, कोई स्कैम नहीं है, तो यही सीधा अपने लिए। तो लड़कों से तो बात ही नहीं करी।
और लड़के कैसे हैं लड़के? यही तो निकलवाना था,
<laughs> मतलब लड़कों से भी बात है, ऐसी बात नहीं, दुकान वुकान पे इधर उधर कहीं भी, वो तो बात तो दोनों। <laughs> क्या यार ये podcast में सारी बात है।
ये तो थोड़ा बहुत तो रहता है ये तो।
हल्का फुल्का तो ठीक है, आदमी जा रहा है तो दूसरे लिंग से ज्यादा बात करेगा।
भाई कितने के टिकट्स, कितने के टिकट्स कितने के कराए तुमने जब गए थे पहले?
दूसरे लिंक से टिकट्स यार मैंने पहले वियतनाम के ना, वियतनाम ने बीच में ऑफर चलाया था कि सिर्फ दो सौ रुपये में आप वियतनाम घूम सकते हो, किसी को यकीन नहीं हो रहा था। वो स्टार्टिंग के हजार बंदों के लिए था, वो करे बहुत, तो दो सौ दो सौ रुपये में आना जाना, सच में मजाक नहीं है चीज।
अच्छा।
चलो ये तो कुछ ऑफर हो गया, रेगुलर टिकट्स कितने के?
हाँ वैसे यार पिछली बारी जब मैं गया था तेरह चौदह हजार का आना जाना था, मैं हो चिन मिन सिटी गया था, बट मैं अभी जो कराया मैंने बाईस हज़ार के कराया, क्योंकि डायरेक्ट मैं अभी उसी जगह जा रहा हूँ जहाँ सबसे ज़्यादा खूबसूरत चीज़ है, जहाँ का बढ़िया है, उसका नाम है दनंग नाम है उसका।
क्या नाम है उस सिटी का?
तो इतना पैसों में टिकट हुए और वहाँ पे बहुत ज़्यादा सस्ता है। मैं कहूँगा कि इंडिया से भी ज़्यादा सस्ता है वियतनाम।
अच्छा,
हाँ मतलब मेरे साथ जो लोग घूम रहे थे, मुझे फ्लाइट में मिले थे, मैं व्लॉग बना रहा, कह रहा भाई क्यों बता दिया तुमने व्लॉग में कि वियतनाम इतना अच्छा है, क्यों सारे लोग चले जाएंगे वहाँ, भीड़ हो जाएगी, महंगा हो जाएगा, कि इतनी बेहतर जगह है वो।
अब तो इस podcast के बाद भी यही होने वाला है फिर, ऐसा लग रहा है।
ज़्यादातर लोग तो अच्छा है जाए यार, ये पैसे भी मतलब इन्वेस्ट तो अच्छे हों, और फैमिली के साथ घूमने के लिए बहुत ही बढ़िया जगह है।
हाँ भाई और क्या।
थाईलैंड वाली चीज़ें वहाँ नहीं होती हैं।
तो नेचर ब्यूटी बहुत बढ़िया है वहाँ पे, और और क्या क्या बढ़िया है वहाँ?
वहाँ पे बाना हिल्स है यार, वहाँ पे इतनी खूबसूरत है वो बाना हिल्स, ऐसे सबसे लंबी वर्ल्ड की ट्रॉली है, नीचे से ऊपर की तरफ जाते हैं बादलों में से होते हुए, और ऊपर जब जाते हैं तो पूरा कैसल वगैरह बना रखे हैं, राइड्स वगैरह, इतना बेहतरीन मज़ा है। तीन चार हज़ार की टिकट है पूरे दिन की। वहाँ एक दिन में साढ़े चार लाख लोग आते हैं, इतनी ज़्यादा भीड़, पर बहुत खूबसूरत है, बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत। बस बढ़िया है यार, ठीक है। खाना पीना तो थोड़ा सा इंडियन रेस्टोरेंट में महंगा ही है।
पार्टीज हैं वहाँ पे?
पार्टीज है वहाँ पे, होयन करके एक जगह है, दनंग से एक डेढ़ घंटे का ट्रैवल है। जब हम गाड़ी से जाते हैं, वो गाड़ी वाड़ी बहुत सस्ती है। टर्की में गया, चालीस किलोमीटर की गाड़ी आठ हज़ार रुपये की थी, और वहाँ चालीस किलोमीटर की गाड़ी तीन सौ रुपये की है। तो वियतनाम बढ़िया है बना यार। <laughs> जब हमारी कमाई इंडियन मनी में हो रही है तो ऐसी एशियन कंट्रीज में आसपास ही घूमो, यूरोप में तो महंगा ही है अगर।
और कौन सी सिटी आप कहोगे कि वहाँ मत जाओ, जैसे थाईलैंड में पटाया आप कह रहे हो अवॉइड कर सकते हो, तो
हाँ तो हो चिन मिन सिटी है वहाँ, और हनोई है, वहाँ पे ज़्यादा स्कैम्स वगैरह भी हैं चीज़ें,
स्कैम्स किस सेंस के कैसे बता बता
कैसे स्कैम?
मतलब वॉलेट्स भी गायब होता है। ये मेरे साथ ही नहीं हुई चीज़, मैंने बहुत सारे यूट्यूब पे व्लॉग्स देखे हैं, अब पता नहीं ऐसा होता हो नहीं, पर वो झूठ क्यों बोलेंगे, बड़े बड़े व्लॉगर्स हैं, तो वो चीज़ें भी होती हैं। और वो आ, रोड पे चलते चलते लड़कियां हाथ खींचना, ये वो कि चल मज़े करेंगे ये चीज़।
थोड़ा थोड़ा वहां पर भी है वो थाईलैंड वाला हिसाब, यहाँ पर भी है।
हाँ तो फैमिली के हिसाब से, मेरे हिसाब से दनंग बेस्ट प्लेस है वहाँ पे। वहाँ पे पार्टी करने की सबसे बेस्ट प्लेस तो हन, होयन है, जो दनंग से एक डेढ़ घंटे की दूरी पे है गाड़ी से, वो जगह बेस्ट है। तो वहाँ पे जो अभी मैं दस दिन के लिए वहीं पे रहने वाला हूँ, वो सबसे बेस्ट जगह। और थाईलैंड में लोग मसाज लेने भी जाते हैं, नॉर्मल मसाज होती है, ज़रूरी नहीं होती हर चीज़ हैप्पी एंडिंग के साथ ही हो। <laughs> तो नॉर्मल मसाज वहाँ पे भी एक डेढ़ घंटे के आठ सौ नौ सौ रुपये लगता है वियतनाम में। और प्रॉपर मतलब आपकी एक एक हाथ की नस से लेके मसल्स वसल्स, आदमी ऐसा हो जाता है बिल्कुल बेहोश सा, मज़ा मज़ा आ गया।
करवाइए आपने, करवाइए,
हाँ मैं तो हर बारी कराता हूँ यार। मैं एक बारी ऐसा हुआ कि मैं बीच पे बैठा वियतनाम की, और मुझे मज़ा आता है घर वालों को सारी चीज़ दिखाने में, पापा देखो तुम्हारा लड़का कहाँ मौज कर रहा है, अभी वीडियो कॉल मिला है, मैं देखो यहाँ यहाँ।
ठीक है।
तो मैं बीच पे ऐसे बैठा, तो यहाँ पे शॉर्ट्स में था मैं, तो वहाँ पे यार इसमें हमारी क्या गलती है, वो मसाज करना है तो लड़के वड़के नहीं आते, वहाँ लड़कियाँ आते हैं। लड़कियाँ आई मेरे मसाज कर रही पैरों की, मतलब दबारी वबारी तेल वेल लगा के पैरों में। <laughs> तो मैं पापा को वीडियो कॉल कर दी, मैं पापा देखो, पापा अगर हराम जादे लोंडी पे पाँच दबा रहा।
मैंने कहा पापा ये ये यहाँ पे क्या करूं मैं, मेरे को नहीं पाप लग जाएगा, रुक जा अभी।
वो पापा इसके पैसे दे रहा हूँ इसको, मैं पाँच थोड़ी दबा रहा हूँ।
ये तो हम इनका भला कर रहे कस्टमर से, हम इनके इनके देश में ऐसा नहीं सोचते। पापा ने नहीं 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 नहीं। तो फिर मैं चलो ठीक है बात बहुत करते हैं। <laughs> तो ठीक है यार, मसाज वगैरह बहुत बेहतरीन है वहाँ पे। मसाज मेरे ख्याल से सही वही होती है जो लास्ट में वो उल्टी सीधी हरकत करने के लिए लड़कियां
सही बात।
भाई।
तुम्हें ना बोले।
लेकिन जब आप इतनी पार्टियां कर रहे हो, घूम रहे हो, तो एक टाइम आता है कि अब तो भाई मसाज चाहिए ताकि, क्योंकि आपको अगले दिन भी घूमना है, क्योंकि हम भी गए हैं तो हमें भी यही फील होता है कि भाई मसाज करा लो, फिर भाई एनर्जी आ जाती है बॉडी।
जो पार्टी करी उसका रिलैक्सेशन
और भाई जब अच्छी हाइजीनिक जगह हो वहाँ उल्टे सीधे काम नहीं होते, और वहाँ पे ना सब कुछ अच्छा ही लगता है, क्योंकि वहाँ पे एक अरोमा होती है, एक रिलैक्सेशन, बॉडी को एक अच्छी फीलिंग देती
नहीं होता है, सही बात है। वो अलग ही परफ्यूम सा, खुशबू सी, माइंड सा यार, बिल्कुल। जाते ही तुम्हारे 800-900 रुपये लेंगे मसाज में, एक डेढ़ घंटे की होती है। गर्म पानी से पैर धोएंगे, उसके बाद तौलिए रखेंगे गरम गरम तुम्हारे पैरों पे, उसके बाद तुम्हें बोलेंगे शावर ले लो, झाग वाले पानी से टब में लेट के, वो जकूजी वाला मैटर। फिर उसके बाद <laughs> तुम्हें वो शॉर्ट्स टाइप दे देंगे पहनने के लिए। 8-10 मसाज होती हैं, ऑयल मसाज होती है। यार ये मसाज का नाम भी ना थाईलैंड से बदनाम हुआ है, सैंडविच मसाज ये वो। अब भाई सारी चीजें ऐसी नहीं होती है। मसाज सुन के भी जनता ये सोच रही होगी कैसी वाली मसाज, ऐसा
सही कह रहे
भाई जनता की बात कर रहे हैं, हमारे पीयूष भाई सोच रहे हैं
पीयूष भाई के मीठी सी हंसी है,
भाई। मैं भाई मैं तो ये सोच रहा हूँ कि सही कह रहे हैं भाई, बिल्कुल
कशिश है इनकी हंसी में।
कशिश है हंसी में।
बिल्कुल सही कह रहे हैं भाई यार।
हाँ भाई आप सही कह रहे हो।
हाँ
<laughs> तो भाई ठीक है, वो गरम वरम तौलिया लगाया वो, और उसके बाद एक एक मसाज करी पीछे से लेके कमर से लेके यहाँ तक, मतलब ठीक।
है। <laughs> अच्छा
तो बढ़िया होता
भाई, और पार्टी का बताओ यार, वहां पे थोड़ा और बताओ कि पार्टी कैसी हो
भाई। वियतनाम की बात तो होती रहेगी, पर आपके Podcast में ना भूतों का जिक्र ना हो उससे Podcast कंप्लीट नहीं होता। और मुझे अपना एक किस्सा याद आया है, इंडिया की बात है, मसूरी की बात है, जब मेरे साथ पैरानॉर्मल एक्टिविटी हुई थी।
बताओ भाई, अभी तो मजा आएगा बेड़ो।
भाई बहुत लोगों के बात बताई, कुछ यकीन करते कुछ नहीं करते, पर जो मैं अभी आपको बताऊंगा उसमें फोटो भी होगी, मैं अभी आपको फोन में दिखाऊंगा। और अभी मैं पहले आपको मसूरी वाली बात बताता हूँ, जब मैं अपनी फैमिली के साथ वहाँ पे घूमने गया था।
शुरू करो भाई।
मैं था घर वालों के साथ, मैं था, मामा थे, मम्मी थी। हमारा मन कर रहा चाउमीन खाएंगे, चाउमीन <laughs> नूडल्स वूडल्स खाते हैं। तो हमने गाड़ी रेंट पे करी हुई थी। तो उधर ना एक जगह है, एक पहाड़ सा था ऐसा करके, तो गाड़ी ऐसे ले गए पहाड़ के पास, और मुझे हो गया उस टाइम फीवर, मेरी तबीयत ख़राब हो गई, क्योंकि जब मैं ज़्यादा ठंडा या कुछ ऐसा करता हूँ मैं टॉन्सिल्स हो जाते, फिर हो जाता फीवर मुझे। गाड़ी लगाई वहाँ पे उन्होंने <laughs> तो गाड़ी वहाँ पे लगाने के बाद तो उन्होंने, मैंने बोला कि चाउमीन लेने चले। <laughs>
क्या हो भाई, हॉरर के मूड में जनता को मूड में आने दो आप।
भाई। चाउमीन लेने गए, ये बहुत सीरियस मुद्दा है भाई।
पता मैं पता मैं क्यों पता मैं क्यों हंस रहा हूँ, अभी भी मुझे पसीना आ रहा है ऊपर से नीचे तक, मेरी बैंड बज जाती है वो चीज़ सोच के।
भाई बता, अच्छे से बताओ, हंसो मत भाई, वरना हम डरेंगे नहीं।
पहाड़ के साइड में गाड़ी लगाई, सारे मामा के बच्चे और जो थे वो सब गाड़ी में बैठे थे, मम्मी पापा वगैरह।
बड़ी गाड़ी थी, तो उन हमने बोला कि यार खाने पीने का मन कर रहा है, चाउमीन ले आओ पैक करा के, और आपको जो खाना है खा लो, और मैं नहीं जा रहा, मैं यहीं पे बैठा हूँ साइड में। शाम के छः सात बजे हुए थे। वो कह रहे कि ठीक है तू सेफ है ना, यहाँ पे कोई दिक्कत तो नहीं है? हाँ कोई दिक्कत नहीं है। ब्लूटूथ से कनेक्ट करा अपना फ़ोन और अपने हिंदी गाने सुनना शुरू कर। बुखार हो रहा है, नाइन्टी एक सौ, सौ, एक सौ एक हो रहा था, बॉडी गर्म हो रही थी। घर वाले गए यहाँ से निकल गए मार्केट की तरफ लेने के लिए। तो भाई पंद्रह बीस मिनट हो गई, उन्होंने कहा था हम आ रहे हैं लेके और कोई दिक्कत नहीं है, तो वेट कर थोड़ी देर। तो भाई मैंने गाने की आवाज़ तेज़ कर ली फुल। तो मैं ऐसे बैठा हूँ बैठा हूँ, ऐसे सीट पीछे करी और पूरा अंधेरा, साइड में पहाड़, सामने दो तीन लोग दिख रहे हैं, पीछे दो तीन लोग दिख रहे हैं, पीछे की तरफ मार्केट थी। तो इधर ना साइड मिरर में मैंने देखा कि कहाँ आ रहे हैं, कितनी देर हो गई, आ क्यों नहीं रहे। साइड मिरर में देखा वो आ रहे हैं, घर वाले आ रहे हैं। तो मम्मी पापा मामा के बच्चे सारे, और मामा का बच्चा है एक, एक लड़का है, उनके हाथ में, उसके हाथ में थे एक, देखो मेरी आवाज़ भी काँप रही है, बात बता दो मेरी फट जाती है भाई ये बता तो है। तो उसके हाथ में थी पन्नी। तो मुझे लगा कि भाई चाउमीन पैक करा के ला रहे हैं, ऐसे पन्नी वन्नी में होगी, वहाँ आ रहे हैं यार, चलो कोई दिक्कत नहीं है, आवाज़ कम कर देते तो कहेंगे इतनी तेज क्यों गाने बजा रखे, तबीयत खराब है तेरी। आवाज़ कम करी, ऐसे लेट गया पीछे को, आंखें बंद कर ली थोड़ी, आंखें खोली, कहाँ गए यार, शीशे में गायब है, क्या हो गए, और तेरा वहम हो गए, चलो कोई नहीं। उसके बाद दोबारा मैंने गाने चला दिए, मैं चलो पहली बार ही वहम होगा, उस टाइम दिमाग में नहीं आया था उल्टा सीधा कुछ, वहम होगा, तबीयत खराब है तेरी। दोबारा फिर मैंने देखा शीशे में दोबारा सेम उसी एंगल में उसी पोर्शन में सारे खड़े हैं कि मतलब इधर मामा, इधर बीच में बच्चे, इधर मम्मी, और वैसे सेम चलते आ रहे हैं। मैं कहा, अभी तो ये चीज़ देखी थी, और फिर से दोबारा ये चीज़, और फिर ऐसे ही आ रहे हैं। मैं चलो आ रहे हैं, अब तो आ गए। जब तक मुझे कुछ शक नहीं होता उल्टे सीधा। फिर मैंने आवाज़ मंदी करी और फिर ऐसे, और फिर देखा भाई फिर गायब यार, दूसरी बारी वो सारे आ रहे हैं सेम उन्हीं कपड़ों में, और फिर वो दोबारा गायब हो गए। उस टाइम ना मेरी ऐसी हो गई, हलक सूख गया हो कि बार बार मैं घर वालों को देख रहा हूँ आते हुए गाड़ी के पास तक, और वो गाड़ी से गायब हो रहा है। फिर मेरी दिल की धड़कन बढ़ी, मतलब है क्या हो रहा है, क्या समझ ही नहीं आ रहा है, ऐसा दो दो बारी आके घर वाले दिखे गायब हो रहे हैं, मेरे पसीना आ गए पूरे शरीर में, क्या हो क्या गया, ऊपर से पहाड़ साइड में। मैं बैठा भाई बैठा, हल्की सी आवाज़ धीरे करी। इस बारी इतनी भी हिम्मत नहीं हो रही थी कि मैं आवाज़ ही तेज़ कर दूं गाने की, क्योंकि मैं इतना हिल गया अंदर से कि भाई कैसे गायब हो सकता है। फिर देखा साइड में सेम उसी एंगल में, फिर घर वाले आ रहे तीसरी बार, और तीसरी बार मेरा ऐसा था
तीसरी बार।
अब तो मैं यही देखता रहूंगा।
अब मैं नजर नहीं हटाऊंगा, अब मैं शीशे की तरफ देखता रहूंगा, अब मैं देखूंगा ये गायब कैसे होते हैं।
हाँ।
<laughs> भाई मैं मैं डर रहा था कि ये गायब हुए तो कैसा फील होगा, गायब ना हुए तो कैसा फील होगा। भाई आए जाने आए जाने, पास आ रहे पास आ रहे, गाड़ी के पास आ रहे पास आ रहे, गाड़ी वही पन्नी हाथ में चाउमीन की झूल रही है ऐसे ही, वो भाई दिल की धड़कन बढ़े जा रही है, पास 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 आ गए गेट के पास। शिवम तुझे इतनी देर हो गई थी इंतजार करते हुए, खाना वाना भूख लग रही होगी क्या? ऐसे देख रहा, हैं? <laughs> क्या हो गया, ठीक है सब सही हो? हाँ क्या हो गया, हम तो ठीक है, वेट कर रहा था क्या? वहाँ मम्मी वो थे असली, वैसे मैंने उन्होंने टच वच करा, ठीक हो गया। वो मम्मी ऐसा हुआ मेरे साथ ऐसा हुआ, और मारा पापा ने रैपट, चल झूठा <laughs> कुछ नहीं होता। पर भाई तीसरी बारी में सच था वो, पर मुझे समझ नहीं आता आज तक कि दो बारी से दिख रहा है घर वाले आते हुए, वो कैसे गायब हो सकता है कोई इंसान।
भाई तुम सो वो तो नहीं रहते क्या भाई, तुम सपना अपना देख रहे हो, सो वो रहे हो।
यही बोलते हैं सब कि तुझे बुखार हो रहा था, तुझे सपना दिख रहा था, क्योंकि ये बात बिल्कुल यकीन करने वाली नहीं है।
भाई अब तुम थे भी तो अकेले
भाई लेकिन एक बारी को कह सकते हैं कि भाई हो सकता है।
पर मैं कसम खा के कह सकता हूँ कि ये बात बिल्कुल सच है यार, बिल्कुल सच। और दो तीन चीजें और हुई यार इंडिया में, भूतों से नाता है मेरा पुराना ही।
भाई, वो ही है।
कहाँ हुआ ये ये, ये
मेरे घर में रेनोवेशन हो रही थी तो मैं गया हुआ था थाईलैंड, वो 2014 की बात, मतलब जाने वाला था चार पाँच दिन पहले। मेरे पापा जॉब करते हैं गवर्नमेंट जॉब, <laughs> तो वो पापा गए होते ड्यूटी पे, तो रात की ड्यूटी लगी हुई थी पापा की, तो उस टाइम क्राइम ब्रांच में पापा, ठीक है, तो मम्मी और मैं थे सिर्फ। तो दो बार ही हुई ये चीज़ लगातार, एक दिन के बाद दूसरे दिन ये चीज़ हुई। पहले ना एक फाइव सी फ़ोन आता था ब्लू कलर का, एप्पल का, मतलब ब्लू रेड वाइट बहुत सारे कलर के आते थे, तो वो था मेरे पास, पहला फ़ोन था मेरा एप्पल का, तो मैंने लिया भाई। मैं फ़ोन चलाता, रात के दो बजे हुए थे और मम्मी और मैं ऐसे एक बेड पे सो रहे हैं साइड में, तो रात के दो बजे हुए, फ़ोन में थी एक परसेंट बैटरी। मैंने सोचा ये फ़ोन ऑफ तो होने वाला ही है, मैं इसको खुद ही पहले ऑफ कर देता हूँ, क्योंकि भाई क्यों फिर दो खुद से ऑफ होगा, मैं पहले कर देता हूँ, नया नया फ़ोन लिया था, कभी खराब खुरूब हो जाए एकदम से होता हो। तो भाई ऐसे रख दिया मैंने सामने टेबल पे, टेबल पे रखा, तो करेक्ट दो बजे बाहर से ना पहले कुत्तों के भौंकने की आवाज़ आई। रेनोवेशन हो रहा था बाहर, पूरा टूटा फूटा पड़ा था हमारे घर के बाहर, कुत्तों के भौंकने की आवाज़ आई, भौ, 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 बहुत चिल्ला रहे करकरडूमा दिल्ली में कुत्तों के भौंकने की आवाज़ आई बहुत ज़्यादा।
एरिया कौन सा है, एरिया बताना एक बार।
मैं क्या, क्या सिस्टम भौंके जा रहे हैं। उसके बाद स्विच ऑफ फोन में से इतनी तेज लड़की के चिल्लाने की आवाज आई, भगवान कसम इतनी तेज, रात के दो बजे इतनी तेज लड़की के चिल्लाने की आवाज आई, जैसे लड़की चिल्लाती है हॉरर मूवी में नहीं चिल्लाती जैसे, हाँ, वही वही वही।
क्या आवाज थी?
भाई मैं ऐसे खड़ा होके बैठ गया, मेरी मम्मी भी खड़े होके बैठ गई। अब ये तो नहीं था मुझे भ्रम है सिर्फ, मेरी मम्मी भी खड़े होके बैठ गई। और मेरी इतनी ऐसा हो रहा हाथ ऐसे कि मैं अपने खुद के फोन को भी टच कर लूं ऐसे, मतलब मैं उसे टच ही नहीं कर पाया भाई, वो ऐसे धरा धरा। उसके बाद मैं मम्मी क्या है ये, मम्मी कह रही कुछ नहीं कुछ नहीं, सो जा सो जा सो जा, कुछ नहीं होता कुछ नहीं होता। मम्मी ने सुला दी, वो आवाज़ बंद हो गई, ठीक है। उसके नेक्स्ट डे मैं फ़ोन चला रहा सेम उसी टाइम पे, पापा आए हुए थे, पापा लेट आए, पापा अंदर वाले रूम में थे। तो हमारे ना रूम के सामने से टाइल्स लगी हुई थी, टाइल्स में ना जो लगवा लेते ना आधी आधी दीवारों पे, तो सेम करेक्ट दो बजे हुए, मेरे दिमाग में कल वाली बात चल रही, मैंने सोचा साले को फिर से फ़ोन को रख दूँ, कभी कुछ पंगा हो जाए इस फ़ोन में, दो बजे <laughs> दिमाग घूम रहा था। तो उसके बाद टाइल्स में ना पीछे की शेडो दिखाई देती है, बीच में थी लॉबी टाइप, वहाँ पे रखी हुई थी वॉशिंग मशीन, टाइल्स में दिखाई दे रही थी। ऐसे मैं सामने हूँ, मेरे सामने टाइल्स है, मेरे पीछे यहाँ पे है वॉशिंग मशीन और लॉबी। टाइल्स में मुझे वो दिखाई दे रही है वॉशिंग मशीन। मैं उसकी तरफ देखे जा रहा हूँ, ऐसे पड़ा था, नींद नहीं आ रही थी, मैं ऐसे देखे जा रहा हूँ, देखे जा रहा हूँ, देखे जा रहा हूँ, नींद कुछ सोच रहा हूँ, लंबी सोच में हूँ, वॉशिंग मशीन पर नजर है। ऐसे ही होता है ना, कुछ और सोच रहे होते हैं, नजर कहीं और होती है और आंखों से ऐसे ही हो जाता है, देखे जा रहा। तो उसके बाद करेक्ट दो बजे मुझे दिखाई दिया वॉशिंग मशीन के नीचे की तरफ इतनी लंबी लौ जल रही है, आग जल रही है नीचे। मोतरी ये क्या है? करेक्ट दो बजे उस दिन ही सेम ये सीन हुआ। ऐसे देख रहा, ऐसे देख रहा, ऐसे देख रहा, ऐसे देख रहा। उसी टाइम मेरे पापा उठे, बीच में पापा उठते हैं रात को पानी पीना, दूध पीना, मेरे पापा रात को ही खावे पीवे, दो तीन बजे उठ गए हैं, <laughs> दूध दूध पिएंगे बस हो जाए। देखा पापा उठे, पापा जैसे वॉशिंग मशीन की तरफ आए, वो आग खत्म यार। अगले दिन मैंने उन्हें घर वालों को बताया, नु कह रहे तू तो पागल है।
तो जब तुम जब तुम रिफ्लेक्शन में देख रहे हो, तुमने पीछे मुड़ के नहीं देखा?
<laughs> रिफ्लेक्शन में देख रहा मुझे आग भाई भाई फट जाती यार उस टाइम।
भाई कैसे देख लेगा भाई आदमी?
भाई ऐसा लगे कि पीछे कुछ छलावा है या कुछ ऐसी चीज है और पीछे देखूं मैं उसके चंगुल में आ जाऊं या कुछ मेरे साथ बुरा हो जाए, वो चीज मुझे अट्रैक्ट कर रही है, पीछे मुड़ के नहीं देखना चाहिए।
कहते हैं ना पीछे मुड़ के देखना नहीं चाहिए।
मैं क्या पता फोन टच करता कुछ हो जाता, मैं पीछे आग में देखता कुछ हो जाता। यार होती हैं चीजें और मुझे लगा ये चीज। और भाई मैं
भाई तुम्हारे साथ हम जाएं या ना जाएं किसी ट्रिप?
चलो एक और एक्सपीरियंस, एक और एक्सपीरियंस करेंगे।
<laughs> भाई यार हम तो बहुत
भाई मलेशिया नहीं जाएंगे, कड़कड़डूमा आप प्यार से बुलाओगे तभी आएंगे।
दिन के टाइम दो बजे से पहले घर वापस
मेरी मौसी को ना बचपन से एक ही सपना आता था कि मैं डूब रही हूँ एक जगह पानी में, समुंदर में, और वो जगह दिखाई देती थी। और अब वो जब पचास इक्यावन बावन साल की हुई, वो घूमने गई केरला में एक जगह, सेम उनकी आंखों के आगे वो जगह थी भाई जो उनके सपने में उन्हें वो दिखाई देती थी। डे मतलब डेली उन्हें वो सपना आता था बचपन से। और नानी भी कहती थी कि ठीक है कोई दिक्कत नहीं, ऐसे ही आ रहा होगा। हमेशा हमेशा मतलब हफ्ते में दो तीन बार ही आना। और सामने वो उस जगह पहुंच गई, ये तो वही मेरे सपने वाली जगह है। और वहां जाते ही उस ड्राइवर से पूछा तो उसने बताया यहाँ पे सुनामी आई थी या कुछ बहुत बड़ा कुछ हुआ था प्रकोप, जिसकी वजह से सारे लोग मर गए थे जिंदा पानी के अंदर आके। तो मे बी वो सपना वही हो भाई, लोकेशन सेम वही। तो मेरे होती है भाई ये चीजें।
होती है भाई।
भाई यार आपका तो अलग ही नाता है भूतों से कुछ,
मैं तो यकीन ही नहीं करता था, मैं नहीं करता था यकीन। अब भाई मैं अकेला रहता हूँ, अकेला सोता हूँ, बताओ।
भाई अभी हम
बस बजरंग बली साथ में ना, जय श्री राम, तो कोई दिक्कत नहीं है।
सही बात है भाई।
फिर तो कोई दिक्कत ही नहीं है भाई।
जितना सोच सोचते उतना हावी हो जाती है चीजें हमारी सिर पे।
वापस आ जाते हैं हम वियतनाम पे थे।
आ जाओ जी थाईलैंड में, भूतों ने पकड़ लिया था थाईलैंड में, वापस आ जाओ
<laughs> हम वियत हम वियतनाम पे थे, वियतनाम पे को क्लोज करके अगली उस
जी।
भाई अभी ना आप रिसेंटली गए थे टर्की,
पे चलेंगे।
हाँ मैं टर्की गया था भाई, टर्की तुर्की
टर्की की बातें करते हैं।
वियतनाम क्लोज कर लेते हैं भाई कि ओवरऑल हम दनंग आपने बताया था,
कर दो। हाँ जी, दनंग और हनो होइयन।
तो वहाँ कितना खर्चा आ जाता है भाई रहने वहने में? और
भाई वहाँ पे इतना ही खर्चा है जितना अपना दिल्ली में हो रहा है या कहीं इंडिया में हो रहा है।
खाने पीने का बस इंडियन रेस्टोरेंट आपको सारी जगह बहुत ज़्यादा महंगा मिलेगा, बल्कि सारी चीज़ें और सारी चीज़ें सेम है, टैक्सी से लेकर सारी।
भाई आपने कभी कोई अलग चीज खा ली हो, ऐसा कुछ हुआ है वहाँ पे? क्योंकि अलग ही फूड मिलता है क्या?
हाँ यार एक बार ही हुआ था मेरे साथ ऐसा, थाईलैंड में हुआ था। मुझे बहुत तेज भूख लग रही है यार, कहाँ खाऊं खाना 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 खाना। तो दिखी सैंडविच एक दुकान पे, मैं वाओ सैंडविच वेज। तो उन्हें सालों को इंग्लिश आती नहीं, वो ना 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 वो सवा दिखा और ये दो तीन चीज़ें हमें पता थी थाईलैंड की, ना उन्हें अच्छे से इंग्लिश आती। तो मैंने देखा लाल से रंग का कुछ है, वहाँ गाजर दिख रही है, मजा आ जाएगा खा के। सैंडविच मिल गई वेज वाली। भाई मैंने खाया गाजर खिचड़ी लंबी, मैंने सुअर खा लिया।
और तेरी
भाई वो मेरे साथ में दोस्त ने बताया पोर के पोर के, भाई मैंने थूका फिर, भाई इतना दिमाग खराब हुआ ना अंदर से।
भाई जब वो आप खाने के लिए यहाँ तक आया तो बदबू ना आई था उससे।
भाई आई नहीं यार।
भाई उन्होंने कुछ स्पाइसेस ऐसे डाले होंगे ना, नहीं पता चला होगा।
स्पाइसेस तो यूज ही नहीं करते, पता नहीं, बस वाइट ब्रेड थी और बीच में मेयोनीज और वो पत्ता गोभी टाइप थी और वो लाल कलर की लेयर। मैंने आज तक इंडिया में वही गाजर वाली सैंडविच देखी, मैं सुअर खाया <laughs> खाया नहीं था, थूक दिया था।
तुमने सुअर की पसली चबा ली तो मैंने कोई सी।
पतली चबाली रिब्स।
भाई यार बताओ यार।
भाई जी हमने थाईलैंड कवर कर लिया और हमने वियतनाम कवर कर लिया, अब हम आ जाते हैं
मसूरी भी कर लिया हमने भाई का एक पैरानॉर्मल एक्टिविटी।
मसूरी भी कवर हो गया, दिल्ली भी कवर हो गया।
पैरानॉर्मल भी कवर हो गया, अब ट्रैवलिंग पे वापस आते हैं और अब हम बात करते हैं, आप मलेशिया और सिंगापुर भी गए हो, उसके बारे में ज़रा कुछ बताओ।
हाँ जी। मैं सबसे पहले सिंगापुर घूमने गया था, मेरे मामा वहाँ पे रहते हैं, वो वर्क करते हैं कंपनी में, तो उनसे मिलना भी बहाना था, तो मैंने वहाँ का ब्लॉग भी डाला था और साथ में मुझे घूमना भी था। पर जब वहाँ पे जा गए, वहाँ पे जाके पता लगा कितनी ज़्यादा महंगाई है। जब जाके लगा कि भाई जितना हम यहाँ कमा के सोचते हैं कितना पैसा है, और वहाँ पे जाके वो दस रुपये जब जेब में होता है, वहाँ जाते वो एक या दो हो जाता है, तो ऐसा लगता है वाह यार, मतलब कि हमें भी लाइफ में मेहनत करनी चाहिए और यार इतना ज़्यादा महंगा भी हो सकता है क्या। तो मामा ने हमें वहाँ पे खाना खिलाया था इंडियन रेस्टोरेंट में, और शाही पनीर, दाल मखनी, तीन चार बटर नान थे, एक पेप्सी ले ली होगी, आठ हज़ार रुपये का बिल बना था।
और तेरी।
<laughs> यहाँ पे तो यार हज़ार रुपये में निमट जाए मामला, और वहाँ पे इतना महंगा। तो वहाँ पे हम कुछ दिन रुके थे, मामा के बदौलत थोड़े दिन रह पाए, थोड़े दिन अपने बदौलत रह पाए, भाई भी था साथ में, इधर उधर घूमे, फोटो शोटो करी। उसके बाद सिंगापुर बहुत ज़्यादा महंगा था, फ्लाइट इतनी ज़्यादा महंगी नहीं थी, और हम वीज़ा लगवाना भी थोड़ा सा मुश्किल है, आईटीआर देनी पड़ती है उसके लिए, आपको बैंक स्टेटमेंट देनी पड़ती है छः महीने की, और उसमें भी आपका अच्छा बैलेंस होना चाहिए, तीन चार लाख रुपए पड़े होने चाहिए जब भी वीज़ा मिलता है। दो साल का वीज़ा मिला हुआ है, मतलब मैं कभी भी जा सकता हूँ, मल्टीपल एंट्री वाला। और उसके बाद हमने सोचा कि हम इतने ज़्यादा बोर हो गए कि भाई मज़ा नहीं आ रहा सिंगापुर में।
भाई मतलब जैसे थाईलैंड और वियतनाम से कंपेयर करें तो सिंगापुर में पार्टीज कम है, हैपनिंग कम है या क्या सीन है?
यार पार्टीज तो देखो होती है सारी जगह, बस ये है कि अपनी जेब पे ज़्यादा जोड़ना पड़े, बहुत ज़्यादा हाँ महंगा है और ढूंढने में भी थोड़ा मुश्किल है, इतना चिल माहौल नहीं है।
एक्सपेंसिव है।
उसके बाद हम सिंगापुर से गए मलेशिया, बस के ज़रिए गए हम, और बस का टिकट था दो तीन हज़ार रुपए की बस थी वो, सिंगापुर से मलेशिया दूसरे बॉर्डर क्रॉस करा हमने, और पहले ही हमने वीज़ा ले रखा था ऑलरेडी। और वहाँ पे जाके दिक्कत भी हो गई थी थोड़ा, हमारा बस भी छोड़ के चली गई थी, दूसरी बस पकड़ी तो वहाँ सात आठ घंटे लेट हुए। पर मलेशिया की पुलिस बड़ी आ, अच्छी है, हेल्प करी उन्होंने, हमें देश तक पहुँचाया वहाँ तक। उसके बाद मलेशिया गए, मलेशिया में हम गए बुकिट बंटांग, बुटिक बुकिट बंटांग करके एक जगह है, नाम भी था अजीब अजीब से हैं इनके, वहाँ पे घूमे, वहाँ पे ठीक था, अच्छा था। पर उसके बाद हम लंकावी गए, पिनांग गए, वहाँ पे दो जगह ऐसी हैं कि जहाँ पे गोवा वाला माहौल है, बीचीज है वहाँ पे, बीच बीचीज <laughs> तो, तो वहाँ पे ठीक है, वहाँ पे पार्टी वाला सीन था, घूमना फिरना था। और मलेशिया इतना एक्सपेंसिव नहीं है, है एक्सपेंसिव थाईलैंड और वियतनाम से एक्सपेंसिव है, पर सिंगापुर जितना एक्सपेंसिव नहीं है। बट मज़ा आया वहाँ पे घूमे फिरे। और आ, लोगों की बात करें तो थोड़े से खूसट हल्के से, मतलब वियतनाम के सबसे ज़्यादा प्यारे लोग लगे यार, उसके बाद थाईलैंड के लगे, उसके बाद सिंगापुर और मलेशिया के लगे लोग।
भाई खूसट किस सेंस में कह रहे हो, थोड़ा बताओ क्या?
रूड है
यार किसी से बातचीत करो, भैया यहाँ का रास्ता क्या है, ये खाने की चीज़ क्या है, नहीं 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 नहीं, मतलब हमेशा नाक पे वो नहीं होता गुस्सा सा चढ़ा, नक चढ़े से लोग।
कि हमसे मत पूछो,
हाँ
इंग्लिश तो
अपना देख।
हाँ हाँ, इंग्लिश इंग्लिश बोलते हैं सिंगापुर में, मलेशिया में थोड़ी कम थी क्वांटिटी।
बोलते ही नहीं वैसे वो ज़्यादातर, या सिंगापुर में बोलते हैं इंग्लिश?
मलेशिया बड़ा देश लगा, सिंगापुर तो छोटा देश है बहुत ज़्यादा, पर मलेशिया में मज़ा आया घूमने में।
पर सिंगापुर आपने पार्टी करी कोई
खर्च पार्टी हाँ करी थी पिनांग में और लंकावी में करी थी वहाँ पार्टी।
तो वो कैसी थी बताओ थोड़ा।
यार पार्टी वहाँ पे करी और वहाँ पे ना जान बचानी भारी हो गई थी। मुझे एक चीज़ याद आई कि वहाँ पे मैंने ये चीज़ देखा कि हम इंडिया में ऐसा होता है, क्लब में आप जाते हो कि लड़के ज़्यादातर सोचते हैं कि लड़कियों से बात हो जाए, सेटिंग वेटिंग थोड़ी सी चीज़ हो जाए। वहाँ पे यार उल्टा चीज़ हो रही है। मैं और मेरा भाई था और वहाँ पे लड़कियाँ थी और वो मतलब वो थी दूसरी कंट्री की, नीदरलैंड की लड़कियाँ थी, वो नीदरलैंड देश की थी। तो उन्होंने बोला यार तुम्हारी अच्छी हाइट है, और उस टाइम जिम विम भी जा रहा था, बढ़िया <laughs> बॉडी वॉडी भी बढ़िया है, और ऐसे डांस वांस करोगे हमारे साथ?
वाह तेरे।
मैं बढ़िया डांस कर रहा था अपने स्टाइल में भाई के साथ, और कर लेंगे जी, कोई नहीं दिक्कत नहीं है, डांस कर लो। तो आप अच्छे स्टेप्स कर रहे हो, मैं भी सिखा लो। थोड़ी देर में वो बोलती कि let's go to my place and have some fun and chill. मगर फन चिल, भाई से पूछा ये क्या हो, वो कह रहा भाई जी वो वाली बात कर रही है। मगर यार अब मगर <laughs> थोड़ा सा डांस क्या कर लिया, उंगली पकड़ाई, पोछा पकड़ लिया। मगर जी हम ऐसे है नहीं जी यार, सॉरी माफ करो। तो फिर <laughs> वहाँ पतली गली से निकल लिया। फिर मतलब ये चीज़ें होती है बाहर जब जाते।
तो पर वो जनरल लड़कियां थी या हुकर टाइप थी कोई?
पता नहीं लगा यार, मतलब कि वो वैसी वाला मैटर था या कुछ वैसा था, क्या पता कि डांस वांस देख।
तो बेसिकली वहाँ पे लड़कियाँ आपको अप्रोच करती हैं अगर आप पार्टी कर रहे हो तो, अगर आप पसंद आ रहे हो उनको।
हाँ मतलब जहाँ पे ज़्यादा टूरिस्ट कंट्री होती है, क्योंकि मलेशिया में मुस्लिम्स बहुत ज़्यादा है, मुस्लिम कल्चर है बहुत ज़्यादा, तो वहाँ पे स्मोकिंग अल्कोहल ज़्यादातर लड़के लड़कियाँ अवॉइड ही करते हैं। पर जो बाहर से टूरिस्ट आते हैं घूमने तो वो तो खुले दिमाग के यूरोप से जो आएंगे, वो जो उनका मन करेगा सिगरेट भी शराब भी आ, वो सब चीज़।
तो बेसिकली इंडिया में तो ये होता नहीं है कि लड़कियां आगे से अप्रोच करें। अगर आप बाहर जा रहे हो, सिंगापुर जा रहे हो, तो आपको लड़कियां अप्रोच करें, आपको शिवम,
इंडिया में भी करती है
सिंगापुर नहीं, ये
आपको शिवम,
वैसे देखो, हम देखिए हम हम क्लब गए थे लास्ट टाइम, हुआ होती है चीज़ें, हो सकता है हमारे फॉलोअर्स हैं इस चीज़ की वजह से भी कोई हमसे लड़की अट्रैक्ट हो रही।
मलेशिया की।
या फिर भाई आप shivam malik हो, आपको ज़्यादा कर रही है लड़कियां अट्रैक्ट।
नहीं आप कर भी रही यार, आपको आपका भी बड़ा रुख है।
नहीं भाई आपका अलग ही है रुतबा।
अरे भाई जी रहने दो यार।
<laughs>
<laughs> जो मामला realhit वाले भाइयों का, वो गरीब आदमी का काम है। <laughs> भाई जी ना सात आठ साल से रूल कर रखा पूरे यूट्यूब, यहाँ बैठने के लिए जनता तड़पती है, वो तो हमारे भाग खुल गए।
अरे भाई
<laughs>
ज्यादा हो गए तारीफ
यार भाई हो गए ऐसे मत बोलो यार, तुम भाई हो यार, अब तो रिश्ता पक्का है जब तक मरेंगे,
और
ठीक है रे, अब लड़की ढूंढ दो भाई के लिए यार, मैं बहुत परेशान हूँ यार आप।
वाइस वर्सा।
और भाई ये सच बताओ, मेरे सारे भाई परेशान है एक अच्छी लड़की की तलाश में।
भाई लड़की फेम के लिए दरअसल ज्यादा टकराती है कि फेम है तो,
हाँ आजकल यार ऐसा हो रहा है कि हम किसी से बात करने जाएं, ओ my God आपके इतने ज्यादा मिलियंस में फॉलोअर्स हैं,
मेरे साथ एक स्टोरी डाल दो।
हाँ स्टोरी डाल दो, हमें फॉलो बैक कर लो।
या शादी करूंगी सीधा।
हाँ यार वो इस वजह से शादी कर रहे हैं, वो तो स्कैम है भाई, रैकेट है, हमें कैसे पता लगेगा कौन क्या चीज है।
भाई ये तो हमने भी एक्सपीरियंस कर लिया, एक बार हम बाहर गए घूमने, लड़की भाव नहीं दे रही, ठीक है, लड़के को मालूम, लड़के को मालूम पड़ गया कि मैं यूट्यूबर हूँ, तो उसने आके उस लड़की को बताया, तो लड़की सेल्फी ले रही है कोई गोरी, बस मालूम पड़ गया यूट्यूबर है
हाँ बताओ तो भाई, अब मतलब ये तो हमारे लिए अच्छाई भी है बुराई भी है। अब हम अपने रिश्ता कैसे ढूंढे, बहू कैसे ढूंढेंगे हम यार।
भाई वो मुश्किल है, वो मुश्किल है, वो घर वाले ही ला सके वो अलग है।
घर वालों को लाने देते हो, एक संस्कारी बढ़िया घर की लड़की लाएंगे, अच्छे परिवार की।
<laughs> भाई हम टॉपिक से बहुत ज्यादा भटक गए।
भटक गए थोड़ा।
कमिंग बैक टू, हमने कवर कर लिया थाईलैंड, वियतनाम, मलेशिया और सिंगापुर।
मलेशिया अच्छा है।
मलेशिया का क्लोजर दे दो आप एक कि मलेशिया में कौन कौन सी जगह लोगों जिनको जाना है जा सकते।
लेकिन मलेशिया में कंफ्यूजन होगी ना, आप सिंगापुर की पार्टी की बात कर रहे थे उसके।
वो मलेशिया की पार्टी।
मैं सिंगापुर में ज्यादा दिन नहीं रुका, पर जित इस वजह से नहीं रुका क्योंकि वो
भाई, लेकिन इसने ना सिंगापुर पूछा था
इसने सिंगापुर पूछा, आपने पार्टी बता दी मलेशिया की।
बहुत है।
हाँ,
सिंगापुर में तो भाई मैंने पार्टी नहीं करी, बहुत ज़्यादा एक्सपेंसिव था, इतना ज़्यादा वक्त भी नहीं था मेरे पास, और मामा के साथ मैं रह रहा था। बाकी मेरा मूड हुआ कि कहीं और पार्टी करते हैं, तो हम मलेशिया गए, हमने वहाँ पे पार्टी करी थी।
भाई मलेशिया की कोई बढ़िया बढ़िया जगह बताओ जहाँ पे जाना ही जाना चाहिए और जहाँ पे बजट थोड़ा कम लगे, थोड़ा बताओ।
मलेशिया में ज़्यादा खर्चा नहीं है, सिंगापुर में ज़्यादा खर्चा है, जैसे मैंने आपको बताया। तो मलेशिया में ज़्यादातर फैमिली के लिए ठीक है जाना, और वहाँ पे खर्चा भी कम ही होगा। और अच्छी जगहें अगर आप जाना चाहते हो तो बुकिट बंटांग करके जगह है जहाँ पे है टावर्स है दो, यार मैं नाम भूल गया उन टावर्स का।
ट्विन टावर्स।
हाँ हाँ ट्विन टावर्स, आप गए हो?
ट्विन टावर तो यही है नोएडा में जो भस्म हुए।
<laughs>
ये तो उनकी बात कर रहा है।
नहीं मैं तो हाँ वहाँ ट्विन टावर्स है,
वहाँ भी है ट्विन टावर भाई, वहाँ भी है, मेरी है फोटो।
अच्छा वहां भी है
वहां के नाम पे ही तो यहाँ कॉपी हुआ।
और भाई वहाँ लंकावी है और पिनांग है, वो वहाँ से फ्लाइट लेके जाना पड़ता है, एक डेढ़ हज़ार की फ्लाइट है बुकिट बिंटांग से, तो वहाँ पे जाओ और बढ़िया है यार, वहाँ पे सीनरी अच्छी है, फोटोज अच्छी आएंगी, लोग अच्छे हैं, बढ़िया है, खाना पीना है, सब है। ज़्यादा सी फूड ज़्यादा है, अब नॉन वेजिटेरियन हो तो मज़ा आने वाला है आपके, वरना थोड़ा फिर इंडियन रेस्टोरेंट ढूंढने पड़ेंगे। तो ये दो जगह जाइए, अच्छा है फैमिली के हिसाब से भी और खर्चा भी कम होगा।
भाई। अब आ जाते हैं टर्की पे, जो आप रिसेंटली आपने विजिट किया है, वो बताओ कैसा है, क्योंकि मैंने बहुत लोगों से सुना है कि बहुत प्यारी जगह है और पार्टीज के लिए भी बहुत बढ़िया है, तो मैं चाहता हूँ आप पर्सनली गए हो तो वो बताओ कैसा एक्सपीरियंस।
कितना बजट से लेके हर चीज़ एक्सप्लेन करो यार।
टर्की में प्रोज और कॉन्स बताता हूँ मैं जाने के। मैं ना बीस दिन का प्लान करके गया था, अगर अगर मैं बारह तेरह दिन में वापस भाग आया अपनी टिकट करा के तो मुझे थोड़ी मज़े नहीं आए वहाँ पे। सबसे बड़ी दिक्कत जब मैं वहाँ पे गया, एक तो भाई बहुत ज़्यादा महंगा टिकट से शुरुआत कर लेते हैं, सत्तर साठ हज़ार की टिकट हुई थी, बाईस हज़ार रुपये का वीज़ा हुआ था, स्पेशली इंडियंस के लिए टर्की वालों ने बाईस हज़ार का वीज़ा करा हुआ है। तो भाई इतनी अभी वहाँ पे कुछ अर्थक्वेक वगैरह आया था, कितनी मोदी जी ने वो भी भेजी थी वहाँ पे हेल्प भेजी थी, उसके बाद भी थोड़ा सा तो रहम खाते कुछ मतलब करते हमारे रिलेशन अच्छे हों।
फिर भी बड़ा रखा है पैसा।
हाँ यार बाईस हज़ार, और अगर आपके पास यूके का, यूरोप का, लंदन का वीज़ा है तो आपके लिए तीन चार हज़ार होगा। प्रॉपर इंडियन का वीज़ा है, मतलब आप कहीं इधर उधर नहीं घूम के आए तो आपके लिए बाईस हज़ार रुपये होगा। तो तो ये अस्सी हज़ार रुपये का तो खर्चा ही हो गया था मेरा ऑलरेडी। और भाई एक दिन का होटल का खर्चा पाँच हज़ार रुपये, गंदे से होटल का, गंदे से होटल का एक रात का खर्चा।
कौन सी सिटी में? इस्तानबुल।
ये हाँ इस्तानबुल की बात मैं कर रहा हूँ, कहीं भी चले जाओ यार।
अच्छा, होटल्स महंगे हैं।
हाँ मैं दो जगह गया, बहुत ज़्यादा महंगे होटल्स हैं, वरना सड़ेली जगह रुको और अच्छी जगह रुकना है तो मिनिमम पंद्रह से बीस हज़ार रुपये आपको खर्चा करना पड़ेगा, तो आपके मजा आएंगे उसमें ट्रिप में। वरना यार इतना छोटा सा कमरा जहाँ अच्छा खाना भी ना हो, गंदगी सी हो, अब गंदी सी ब्लैंकेट तोड़ोगे नहीं, यहाँ पाँच हज़ार में फाइव स्टार आ जाएगा इंडिया में अपने।
हॉस्टल में नहीं रुके आप वहाँ पे?
हॉस्टल में नहीं रुका, हॉस्टल में इस वजह से नहीं रुका क्योंकि रुक लेता ऐसा कुछ नहीं है, पर मुझे वीडियोस बनानी होती है डेली इंस्टाग्राम वाली, तो मुझे एक रूम चाहिए होता पर्सनल जहाँ मैं अपना कैमरा रखूँ। तो इस्तानबुल में गए, इस्तानबुल में ठीक है, फैमिली के हिसाब से सही है, अगर आपके पास जेब में बढ़िया पैसा है, ट्रेन्स वगैरह रोड पे चलती हैं।
हम्म।
पर मैं एक बात बताना चाहूँगा भाई, एक सुकून जो मुझे सबसे ज़्यादा टर्की में जाने से मिला है, तो मैं मम्मी को बता रहा था, अपनी पापा को भी, भाई साहब लड़कियां बहुत सुंदर हैं यार वहाँ। <laughs> सच में यार, सच में, मतलब ऐसा कुछ गलत वलत नहीं सोचना, पर यार क्योंकि एक जो टर्की है ना वो आधा एशिया में आता है, आधा यूरोप में आता है, जो उनके नैन नक्श है ना वो अपने इधर इंडिया वाले आते हैं, वो फील आती है, और जो उनका रंग है वो थोड़ा यूरोप वाला है, तो जो मिक्सचर है ना, मिक्स ब्रीड है, वो बड़े प्यारे यार।
सही बता दो यार,
और कौन सबसे बड़ा बताऊंगा कि आप किसी से भी बात नहीं कर सकते, मोस्टली 90 से 95% लोगों से बात नहीं कर सकते क्योंकि उन्हें इंग्लिश नहीं आती। एक दुकान भी जो बहुत बेहतरीन है, मैकडोनल्ड्स भी, डोमिनोज भी, वो भी इंग्लिश में बात ही नहीं करते, उन्हें भी बताना पड़ता है ट्रांसलेशन यूज करके, आज मुझे भाई वेजिटेरियन पिज्जा चाहिए। तो भाई जब इंसानों से आप बात नहीं कर पाओगे तो फिर क्या सुंदर लड़का, क्या अच्छे इंसान, क्या अच्छी लड़कियां, क्या चीज़ हो।
सही बात है।
तो ये सबसे बड़ा बैरियर था।
और खर्चे की बात रही तो खर्चा महंगा था। तो इस्तानबुल में गए, बड़ी सुंदर बड़ी कंट्री भाई, फोटो वोटो खिंचवाने के लिए बड़ा मस्त है। मैं सोलो,
पर लड़की की बात रही, आप लड़की के साथ ब्लॉग तो बनाया आपने, वो कौन है
हाँ वो लड़की के साथ दो लड़कियों से मैं मिला और इस वजह से बताता हूँ, ऐसे नहीं मैं वहां जाके मिल लिया। वो लड़कियां इंडिया आई थी इंटर्नशिप करने के लिए मेरे कॉलेज में, तो जब हमारी एक महीने के लिए बातचीत हुई थी, और तो मेरा रीज़न ये भी था कि टर्की जाऊंगा भाई अपने दोस्तों से मिलूंगा पुराने, तो उनसे मिला, वहाँ से व्लॉग शूट करा। उन्हें इंग्लिश आती थी, ये तो बढ़िया था। उनके लिए कानों के कुंडल ले गया मैं लड़कियों के लिए, इस वजह से ले गया भाई कि इयरिंग्स इयरिंग्स इस वजह से ले गया कि भाई लगे तो कुछ इंडियन ट्रेडिशनल चीज़ लड़का लाया भाई, होना चाहिए कोई, उन्हें याद तो हो
अच्छा जी। यार इन चीज़ों में बहुत आ गया यार शिवम भाई आप, ये बहुत सही चीज़ है।
भाई? अच्छा जेस्चर है।
कि इंडिया इंडियंस मतलब एक इंसान से पूरे का पूरे देश की छवि बनती है। आप उनके कुंडल चुरा के लिए आते ना, सभी चोर कहला जाते हैं, और आप दोगे ना कि यार what a nice guy यार, तो भाई दे दिया ट्रेडिशनल चीज यार आपने।
तो भाई कुंडल दिया आपने, साड़ी वगैरह भी दी।
नहीं काजू कतली ले गया था भाई, हाँ वो भी खिलाई हमने, उनके मम्मी पापा को खिलाई, उनके भाई बहन को खिलाई, आंटी कह रही अपने हाथ से खिलाओ।
अच्छा, अरे वाह।
काजू कतली कैसी लगी उन्हें?
<laughs> बढ़िया लगी यार बहुत, कह रही वो
भाई तुम ये सब करते रहो, हमारे पीयूष भाई जाते पता नहीं उन्हें बियर पिलाते क्या पिलाते। <laughs>
<laughs> तो कोई नहीं भाई, जिस चीज में लड़की को शांति मिले वही पिलाएंगे भाई। <laughs> मतलब जो भी ड्रिंक्स व्रिंक्स, हाँ तो भाई ये चीज हुई, अपने दोस्तों से मिला, उनके परिवार से मिला, उन्हें नहीं इंग्लिश आती थी, उन्हें आती थी।
जिस चीज से आग बुझे वो पिला दो।
फिर उन्होंने मेरी फोटोज वोटोज भी क्लिक करी, सोलो गया था तो कौन फोटो क्लिक करता। उसके बाद मैं निकल गया घूमने अंटालिया, बहुत सुना था अंटालिया ऐसा देश है, मतलब ऐसी जगह है उसमें टर्की में घूमने के लिए बहुत अच्छी है, तो वहाँ पे गया। वहाँ पे बीचेस थी, बीच वगैरह, गोवा वाला माहौल था, कैफेज वगैरह बहुत थे।
पार्टीज।
पार्टीज ना इस्तानबुल में मिलेगी आपको, ना मिलेगी आपको अंटालिया में। पार्टीज पता है कहाँ मिलेंगी आपको? जो पाँच हज़ार के होटल होते हैं, जो तीस हज़ार के होटल होता है, तीस हज़ार वाले होटलों में अंदर ही पार्टी की अलग जगह बना रखी होती है, जहां सारे ट्रेवलर्स आगे रुकते हैं और अपनी पर्सनल पार्टी करते हैं। वैसा नहीं है कि जैसे आप रोड पे जाते हो क्लब्स देखे हमने पार्टी कर ली।
अच्छा,
होटलों के अंदर तो तीस हजार रुपए दिन का दोगे, दस दिन का कितना हो गया? तीन लाख रुपए। अब तीन लाख रुपए कोई पार्टी करने के लिए तो फूकने से रहा यार, जहाँ पे फ्री में थाईलैंड में वियतनाम में पार्टी हो जाती।
लेकिन जैसे ऐसी कंट्रीज में कहा जाता है कि भाई पीना स्मोक करना भी हराम है।
ये उनके लिए है जो वहाँ के लोकल लोग हैं, जो मुस्लिम कम्युनिटीज से है। मेरे अकॉर्डिंग मैंने ऐसी बातें सुनी। बाकी जो टूरिस्ट है उन्हें अपने टूरिस्ट मतलब बंद तो करवाने नहीं आते हैं देश में, तो उनके लिए कुछ ऐसी दिक्कत नहीं है।
हाँ हाँ हाँ।
पर ऐसा नहीं आप बदतमीजी करो, इन सारे देशों में से आप कहीं भी बदतमीजी करोगे वो गलत रहेगा। रिस्पेक्ट से बात करो, कोई सामने कैसे भी है।
बदतमीजी तो भाई कहीं भी नहीं करनी चाहिए, अपना जहाँ गए हो वहाँ पे अपना नॉर्मल एंजॉय करो भाई।
दूसरा देश हाँ दूसरा ही होता है। अंटालिया के नज़दीक ना भाई अलानिया करके एक जगह है, वहाँ 300 किलोमीटर है वहाँ से वहाँ तक का, और वहाँ 30 किलोमीटर की टैक्सी टर्की में होती है आठ हज़ार रुपये की, तो वहाँ तक जाने में मेरे बहुत ज़्यादा पैसे लग जाते हैं। इस वजह से मैंने सोचा नहीं एक पार्टी के लिए मैं इतनी दूर जाऊँ। बाकी वहाँ पे मैंने वीडियोज़ में देखी अच्छी पार्टीज़ होती है, अंटालिया से थोड़ी सी ही दूर है। और एक और बहुत ही ज़्यादा फेमस जगह है कपाडोकिया, कपाडोसिया, कपाडोकिया कह देते लोग। तो वहाँ पे आपने देखा हॉट एयर बैलून्स होते हैं, बड़े बड़े बैलून्स में बैठे ऊपर उड़े, और वो सुबह चार पाँच बजे उसके लिए आपको उठना पड़ता है, उसके लिए उठे, वो आपको टैक्सी से लेके जाएंगे वहाँ पे। वहाँ मैं गया नहीं, मेरे दोस्त गए हुए हैं, उन्होंने बताया। वहाँ पे जैसे आप जाते हो तो अगर आप पहले ही बुक करते हो तो सत्रह अट्ठारह हज़ार रुपये का वो बैलून है, उसमें बैठते हो। पर डायरेक्ट जाके आप अगर आप बात करते हो तो पाँच छः हज़ार के अंदर भी आपकी डील हो सकती है। तो पहले ही बुक ना करके डायरेक्ट वहाँ पे जाएं बैलून राइड के लिए, वो पर वो बहुत खूबसूरत नज़ारा है, फोटोज़ बहुत प्यारी, और कहते हैं वर्ल्ड की मोस्ट ब्यूटीफुल प्लेस और ब्यूटीफुल चीज़ लगती है। जो होटल्स है ना वहाँ पे, वो केव होटल है, वो गुफाओं वाले होटल, वहाँ पे कुछ हिस्टोरिकल चीज़ है, कुछ पुराना कुछ है एंशिएंट टाइम से, तो वहाँ पे गुफाएं बनी हुई हैं, तो उन्हें को काट काट के उन्होंने होटल्स बना रखे हैं। होटल में रुकने का खर्चा भी दस हज़ार है मिनिमम। तो भाई साहब जेब में अगर गर्मी है, पैसा है तो जाओ टर्की, नहीं है तो फिर कंगालों वाली ज़िंदगी जी का वहाँ पे। यही है
भाई ये जो बलून्स की जो राइड है, ये इस बारे में बात कर सकते हैं? ये कितने टाइम की राइड होती है, क्या होता है इसमें, कितने ऊपर तक ले जाते हैं?
यार। ये अपने नोएडा में भी तो बैलून में बैठा था एक मैं, इधर गार्डन गैलेरिया की तरफ। <laughs>
भाई वो तो फ्लाई डाइनिंग है।
वो थोड़ी, वो तो अलग है,
वो नहीं भाई, वो नहीं, अब से
इंडिया नोएडा में कहाँ बैलून, नोएडा में बैलून कहाँ है?
वो तो फर्जी बैलून है।
वो नहीं, अब से पांच साल पहले ना वो आग वाला बैलून हुआ था ऊपर ले जाने के लिए ही, वर्ल्ड्स ऑफ वंडर के मैंने करा था भाई सच में।
ये तो हमने कहीं देखा ही ना, हम तो
अच्छा
हाँ मैंने सच में करा था। उसमें वो आग लगा के वो बहुत ऊपर तक ले गए थे, उसमें भी मतलब उसमें भी ऊपर तक ले जाते हैं। और ये राइड होती है पंद्रह से बीस मिनट के अराउंड, उसके बीच में आप फोटो क्लिक करो, उधर से भी दूसरे बंदे बैलून
कहां तक ले जा, आसमान तक ले जा पूरे।
हाँ चांद तक ले जा,
<laughs> चांद पे चंद्रयान फोर। <laughs>
भाई कापाडोसिया से मैं लोगों को एक म्यूजिक, अगर आप टेक्नो के शौकीन हो तो बेन बॉमर की एक वीडियो है कापाडोसिया में, वो सेट प्ले कर रहा है, वो नज़ारा आप देखना।
भाई वो तो बहुत तगड़ी है।
यहाँ पर मैं फ़ोटो लगवा रहा हूँ, अगर आप टेक्नो म्यूजिक के शौकीन हो तो ज़रूर सुनो उस सेट को एंड थैंक मी लेटर।
यार शुभम भाई आप भी इंग्लिश इंग्लिश गाने पूरे सुनो है ना, टेक्नो
भाई मेरे को ना म्यूजिक का शौक है, तो मैं जहाँ जाता हूँ ना मेरे को अलग अलग जॉनर का म्यूजिक एक्सप्लोर करने का बहुत शौक है।
म्यूजिक से बहुत बढ़िया भाई बात,
भाई म्यूजिक ना एक बहुत तगड़ी चीज़ है जो इंसान को एक्सप्लोर ज़रूर करनी चाहिए।
जो मुर्दे को भी जगा दे।
हाँ भाई, और
पर लेकिन ओवरऑल मेरे को ये लगता है भाई कि एक जगह को एक्सपीरियंस तो करना चाहिए, तो अगर आपका मन है जाने का तो जाओ यार, है ना।
हाँ
टर्की आप रेकमेंड करो, दोस्तों में जाएं तो ज़्यादा मज़ा आएगा या
फैमिली में, ओनली फैमिली। दोस्तों में तो मेरे ख्याल से एशियन कंट्रीज में वियतनाम, थाईलैंड जाओ, कोलंबिया जाओ और बढ़िया रहता है। हॉस्टल्स में रुको, एक मैड मंकी हॉस्टल है वहाँ सही है, उधर रुको, ऊपर जाके अपना पर्सनल रूम लो, नीचे पार्टीज करो। अगर वैसा आपका माहौल है, वैसा अगर आपको फोटोज क्लिक करना पसंद है, पार्टीज पसंद नहीं है, तो टर्की बहुत बढ़िया जगह है। अपने अपने हिसाब की प्रायोरिटी है, कपल्स के लिए ही ज़्यादा बेस्ट है मेरे ख्याल।
कपल्स के लिए भी सही है मतलब,
जल्दी निकलो फिर फटाफट
<laughs>
कोई है ही नहीं
<laughs> तीनों सिंगल हो गए भाई हो आप?
हाँ यार
आपकी तरह।
भाई, तुम्हें पता ही है,
आपकी तरह।
मैं तो गर्लफ्रेंड है भाई, मैंने आपको बताया नहीं था।
बताना जरा कैमरे के पीछे।
<laughs>
अपने बच्चे का नाम बता भाई। तुम खेल सकते हो, हम नहीं खेल सकते।
मजाक कर रहे हैं यार तीनों
<laughs> मजाक चल रहा है, I am joking.
किसी की कोई बंदी नहीं है यार।
सही है भाई, मजा आ गया यार आज बात करके, और
मजा आ गया, बहुत प्यारी बातचीत हुई यार,
आज की बातों में एक अलग ही कशिश सी थी, कशिश।
अलग ही कशिश है। और भाई हम इतने महीने बाद podcast कर रहे हैं और अलग ही भाइयों में बॉन्ड है, भगवान की दया से ऐसा सब चलता रहे।
अब ऐसे करते रहेंगे।
और शुभम भाई बहुत ज़्यादा खुश हूँ आपने घर लिया अपना, क्योंकि बहुत मेहनत से और इस मुकाम तक कोई कोई लोग पहुँच पाते हैं और ये साफ नीयत वाले लोग पहुँचते हैं। बहुत खुशी हुई।
अरे भाई बहुत शुक्रिया।
लड्डू मिठाई सब बाकी हैं, सब तसल्ली में पार्टी हो।
डन भाई।
भाई फटाफट से जो ये podcast देख रहा है जाके भाई को मुबारकबाद दे आओ जल्दी फटाफट से कि भाई ने नया घर ले लिया है इस टाइम।
कमेंट में स्पैम कर दो।
भाई कर दो, भाई की मेहनत है और सैल्यूट है भाई को। और भाई मीटअप वाली बात तो बताओ जनता,
अरे भाई आ, हाँ मैं वही कह रहा था कि भाई आज इतना मज़ा आया भाइयों से बात करके, तो आ, हाँ ऐसे podcast तो हम और लाते ही रहेंगे।
डिस्क्लोज कर दो वो चीज़।
अगर आपको ऐसे podcast में मज़ा आया जिसमें भाइयों वाली बातचीत हो रही है तो कमेंट तो कर ही दो। साथ ही साथ हम एक चीज़ प्लान कर रहे हैं, हम प्लान कर रहे हैं एक मीटअप, चारों भाई साथ में, शिवम भाई की ऑडियंस, हमारी ऑडियंस, एक बढ़िया बढ़िया सा एक इवेंट करें जहां हम आप लोगों से इंटरेक्ट कर पाएँ, आप लोगों के साथ बात कर पाएँ, और हो पाए तो ऐसी भाइयों वाली बातचीत हम एक स्टेज पे एक बढ़िया तरीके से प्रेजेंट कर पाएँ।
सही बात।
तो अगर आपको वो इवेंट चाहिए, आपको वो मीटअप चाहिए तो कमेंट कर दो, और कौन सी सिटी में चाहिए।
हाँ जनता सिटी भी बता दो, दिल्ली, जयपुर, मुंबई, ये जो जो मेन मेन सिटी है, वरना जहां भी ज्यादा वोट्स आएंगे, जहां ज्यादा लिखोगे वहां हम प्लान करते हैं।
पर भाई भीड़ आनी चाहिए, बड़े लेवल पे प्लान कर रहे हैं तो भाई मजा आना चाहिए बिल्कुल।
और भाइयों हमने देखा कहीं कहीं इवेंट में पैसे लेता है, बिल्कुल ये फ्री ऑफ चार्ज होगा, कोई नहीं, आपको बिल्कुल आना है ज्यादा से ज्यादा लोग, क्योंकि हमारे लिए सबसे मेन बात है आप लोगों का प्यार, आपकी वजह से हम सब यहाँ बैठे हैं और आपके लिए कुछ भी कर देंगे यार।
हाँ,
और ये पहला मीटअप है, इसके बाद और भी मीटअप्स होते रहेंगे, जो जो चीजें हमसे हो पाएगी वो करेंगे हम।
लेकिन ये धमाकेदार होगा ये वाला मीटअप, क्यों शिवम भाई?
इस मीटअप पे ना ये चीज़ होने वाली है, बता दो, हम लोग प्लान कर रहे हैं इंडोर, ताकि वहाँ पे एक स्टेज भी होगा, हम बैठ के बातें करेंगे और साथ ही साथ कुछ हम प्लान कर रहे हैं कि स्टैंड अप कॉमेडियंस भी आ जाएं, कुछ सिंगर्स आ जाएं बीच बीच में आपको एंटरटेन करने के लिए।
एक एंटरटेनमेंट इवेंट की तरह आपको पूरा, मतलब अगर आप टाइम दे के हमें टाइम दे रहे हो तो हमारा फ़र्ज़ बनता है आपके टाइम की उतनी कदर हो। अगर आप अपने घर से निकल के हमसे मिलने तक आ रहे हो तो हम मेक श्योर करेंगे कि हम सबसे मिल पाएँ, सबके साथ इंटरेक्ट कर पाएँ, किसी को कोई प्रॉब्लम ना हो, है ना।
सही बात है, सही बात है।
तो टाइम आप हमें दोगे तो हम भी आपको प्रॉपर टाइम। और
और कमेंट करके बताओ जनता की कहाँ होना चाहिए वो इवेंट।
भाई जल्दी कर दो, हमें पता है हमारी जनता बहुत प्यारी है, तो भाई फटाफट से
भाई धुआं उठा देंगे,
चारों भाई मिलके आपके लिए बिल्कुल अपनी जान निछावर कर देंगे भाई, इवेंट बहुत बढ़िया करेंगे, आप सबके लिए ही प्लान करा है ये सारी चीज।
ये हुई ना कुछ बात।
सही है दोस्तों, तो ख़त्म करते हैं इस podcast को। शिवम भाई के चैनल का गोल बटन यहाँ पे स्क्रीन पे आ रहा है, शिवम भाई का इंस्टाग्राम डिस्क्रिप्शन में है। I am sure आप सब लोग फॉलो कर रहे हो, बट अगर नहीं कर रहे हो तो जाके वो फॉलो बटन दबा दो।
Love you ji.
और अगर आप हमारा चैनल देख रहे हो गाइज, एक मैं स्क्रीनशॉट यहाँ पे लगाना चाहूँगा जहाँ पे आपको दिख रहा है कि नॉन सब्सक्राइब्ड लोग बहुत ज़्यादा देख रहे हैं और सब्सक्राइब्ड लोग इतने कम रेशियो में हैं।
एक सेकंड लगता है बटन दबाने में यार।
एक सेकंड, और भाई इतना बढ़िया कंटेंट आपको मिल रहा है, हफ्ते में दो podcast इस चैनल पे आपको मिल रहे हैं, तो सब्सक्राइब कर दो।
भाइयों आप लोगों के लिए इतनी अच्छी अच्छी चीजें लाता, आंखों पे चश्मे चढ़ गए यार, जिंदगी इधर से उधर हो गई, अपना पर्सनल टाइम छोड़ के जनता के लिए दे रखा है, एक बटन ही तो दबाना है।
<laughs>
कर दो भाई, और आपको जिस मीटअप की हम बात कर रहे थे इसके सारे अपडेट्स मिल जाएंगे इंस्टाग्राम पे भाई के और हमारे, तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, फटाफट पहुंचो and do follow us on Instagram also.
तो भाई Shivam Malik into realhit meetup बहुत जल्द।
पूरा तेरी
डरे हैं जिम कर
तेरे।
जिम कर।
रहे हैं।
चलो जी, मिलते हैं, जय श्री राम, बाय बाय।
जय श्री राम।